Hey guys, welcome to Resource Point, myself Rishika और आज हम ये हम लोग डिस्कस करने वाले हैं vision IAS की CURRENT AFFAIRS जो कि हमारी PT 365 की है। तो ये SOCIAL ISSUES की है और चलिए हम लोग देख लेते हैं, दो पार्ट हमारी कंप्लीट हो गई है, ये थर्ड पार्ट है। तो प्रीवियस लेसन अगर आप लोग नहीं देखे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्लेलिस्ट में आकर आप लोग स्टार्टिंग से वीडियोस देख लेते हो, देख सकते हो और, और भी ज़्यादा जितने भी PT 365 के लेसन है उसको भी आप लोग देख सकते हो। तो चलिए आज हम लोग जो स्टार्ट करने वाले हैं, हम लोग लास्ट लेसन में मैनुअल स्कैवेंजिंग तक देख चुके थे। आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है notified nomadic and semi nomadic communities के साथ। इसके आगे और बढ़ेंगे और देखते हैं कि आज हम लोग कितना टॉपिक कंप्लीट कर पाते हैं। तो इसमें ज़्यादा टॉपिक्स तो है नहीं, आप लोग देख रहे हो एक ही पेज की यहाँ पे 36 पेजेस की ये आपकी PT 365 है। तो SOCIAL ISSUES में जो भी टॉपिक्स इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उसी को यहाँ पे इंक्लूड किया जाता है। तो आज के लिए लास्ट लेसन में मैं जो क्वेश्चंस पूछी थी उसके आंसर बता देती हूँ, लेकिन आज आप लोग के लिए कोई भी क्वेश्चंस नहीं है। क्वेश्चंस आप लोग को मैं नेक्स्ट लेसन में पूछूंगी, ओके। तो ये चार क्वेश्चन है और इसके आंसर अगर आप लोग नहीं दिए हो तो अभी भी आप लोग इसके आंसर दे सकते हो और जो लोग दिए हैं वो देख लीजिए कि आपका आंसर सही है कि नहीं। फर्स्ट है कि आपको बतानी है कि नेशनल कमीशन फॉर विमेन ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है या फिर स्टैट्यूटरी बॉडी है या फिर क्वासी जुडिशियल बॉडी है, ये किस तरीके की बॉडी है ये बतानी है। सेकंड है कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट जेंडर इंडेक्स है ये आपका किसके द्वारा रिलीज़ की जाती है। थर्ड है कि सेक्शन 498 ए जो पीनल इंडियन पीनल कोड की है तो ये किस चीज़ से रिलेटेड है। एंड फोर्थ है कि डिफरेंट फॉर्म ऑफ सरोगेसी है, तो डिफरेंट फॉर्म ऑफ सरोगेसी बतानी थी और साथ में ये बतानी थी कि इंडिया में कौन सी सरोगेसी को अलाउड किया गया है। तो आइए देख लेते हैं चारों क्वेश्चन के आंसर। सबसे पहले अगर हम लोग बात करें नेशनल कमीशन फॉर विमेन की, तो ये हमारी स्टैट्यूटरी बॉडी है जो कि यहाँ पे आपका एक एक्ट के थ्रू ही इसको इस्टेब्लिश किया गया है और वो भी 1992 में। और ये एक्ट कौन सी है तो नेशनल कमीशन फॉर विमेन, वो भी एक्ट आपका 1990 की। तो ये आपको कानून याद रखना है, इसी के तहत ये आपकी बॉडी को इस्टेब्लिश किया गया था। सेकंड है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इंडेक्स जो है यहाँ पे जेंडर इंडेक्स है, ठीक है। ये sustainable development goal gender index ये आपका रिलीज़ किया जाता है इक्वल मेजर्स 2030 के द्वारा। फिर यहाँ पे इनर इंडियन पीनल कोड की अगर बात करूँ तो ये सेक्शन 498 ए है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये एक तरीके का तो सबसे पहले क्रिमिनल लॉ है। यहाँ पे आपका अप्लाई होता है किसी भी हस्बैंड या रिलेटिव्स जो कि आपकी कोई आ, कोई भी रिलेटिव्स जो कि हस्बैंड के हैं, अगर वो विमेन के साथ क्रुएल्टी जैसा बिहेव कर रहे हैं, जैसे कि कोई भी विम-, आ, कोई भी लेडी अगर यहाँ पे शादी करके कहीं घर जाती है अपने इन लॉज के घर, तो वहाँ पे अगर उनके हस्बैंड उनके साथ अच्छे से बिहेव नहीं कर रहे या फिर हस्बैंड के जो पेरेंट्स हैं या फिर उनके फैमिली मेम्बर्स हैं वो अगर उस लेडी के साथ अच्छे से बिहेव नहीं कर रहे, तो ये लेडी के पास एक, अ, यहाँ पे एक उनको एक अपॉर्चुनिटी दी गई है कि इंडियन पीनल कोड के तहत जो है सेक्शन 498 जो है वो अपने हस्बैंड के ऊपर लगवा सकती है और साथ ही साथ अपने हस्बैंड के फैमिली के ऊपर भी। रिसेंटली आप देखोगे तो सुप्रीम कोर्ट ने रिस्टोर करी है एक इमीडिएट अरेस्ट प्रोविजन, वो भी यहाँ पे सेक्शन 498 ए, क्योंकि इस तरीके का जो यहाँ पे प्रॉब्लम है बहुत ज़्यादा है। लड़कियाँ शादी करके तो चले जाती है बट ससुराल में उनको उस तरीके का Environment नहीं मिलता, बहुत तरीके की प्रॉब्लम के कारण जो है ना उनको इस तरीके से प्रताड़ित किया जाता है। तो इसलिए इस तरीके का प्रोविज़न निकाला गया है कि अब यहाँ पे अगर लड़कियाँ इस तरीके का, अ, इन मीन्स आपका कंप्लेन लॉन्च कराती है तो लड़कियों के लिए जो है इस तरीके का जो है एक प्रोविज़न है कि उनके जो इन लॉज है और उनके हस्बैंड है उनको इमीडिएट अरेस्ट कर लिया जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे डिफरेंट फॉर्म ऑफ सरोगेसी की बात करती हूँ तो यहाँ पे मेनली चार तीन तरीके की आपकी सरोगेसी है। पहली तो है अल्ट्रुस्टिक सरोगेसी, थर्ड सेकंड है यहाँ पे कमर्शियल सरोगेसी एंड थर्ड यहाँ पे जेस्टेशनल सरोगेसी। तो यहाँ पे तीनों के बारे में थोड़ा बहुत देख लेती हूँ। यहाँ पे अल्ट्रुस्टिक सरोगेसी कहने का मतलब है जहाँ पे कोई कपल है, अरोगेसी सरोगेसी मीन्स क्या होता है कि यहाँ पे आपका इसका मतलब है कि किराए की कोख, अगर कोई भी लेडी यहाँ पे प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही है या फिर वो अपने लिए अपने कोख में बच्चे को नहीं जन्म देना चाहती तो इसके लिए किराए की कोख लेते हैं, किसी और लेडी के जो है उनके कोख में वॉम में जो है बच्चा पैदा किया जाता है, तो इसको कहते हैं सरोगेसी। अब यहाँ पे अल्ट्रुस्टिक सरोगेसी का मतलब है कि जहाँ पे कोई कपल है तो वो यहाँ पे क्या करेंगे कि जो सरोगेट मदर है ना उनको वो पे नहीं करते हैं, यानी कि उनको वो नाइन मंथ के लिए जब रखते हैं, मीन्स जब भी जहाँ से आपका स्टार्ट होता है बच्चे का फॉर्मेशन और नाइन मंथ्स तक या एट मंथ्स तक जब तक उनको रखा जाता है तब तक सिर्फ बच्चों का देखभाल किया जाता है और बच्चों का देखभाल करने के लिए माँ का देखभाल करना ज़रूरी है और टाइम टू टाइम ट्रीटमेंट देना ज़रूरी है, डॉक्टर के पास ले जाना है, तो बहुत सारे चीज़ होता है नाइन्थ महीने में, तो वो सारी पेमेंट होगी लेकिन एक्स्ट्रा पेमेंट नहीं करना, सरोगेसी के लिए पेमेंट नहीं किया जाता और ये है अल्ट्रुस्टिक सरोगेसी में। कमर्शियल सरोगेसी नाम से ही पता चल रहा है कि ये कमर्शियल पर्पज़ के लिए, तो यहाँ पे क्या होता है कि एक कंपनसेशन दिया जाता है, जो सरोगेट मदर होती है ना उनको यहाँ पे कंपनसेशन दिया जाता है नाइन मंथ का। थर्ड यहाँ पे जेस्टेशनल सरोगेसी, इसका मतलब है कि एक तरीके का प्रैक्टिस है जहाँ पे सरोगेट मदर जो है एक बच्चे को कैरी करती है, वो भी कोई किसी भी इंटेंडिंग कपल की, तो वो इम्प्लांटेशन जो कि एम्ब्रायो का इम्प्लांटेशन होती है उनके वॉर्म में, उनके बच्चेदानी में, और चाइल्ड जो है ना वो जेनेटिकली रिलेटेड नहीं नहीं होती उस सरोगेट मदर से। कहने का मतलब है कि जैसे देखिए क्या होता है कि यहाँ पे है कि जब यहाँ पे आपकी एक कपल है, मान लीजिए ये ए है और ये बी है, ये आपकी कोई सरोगेट मदर है, तो सरोगेट मदर के अंदर जो है ये मान लीजिए मेल है और ये फीमेल है, तो फीमेल की एम्ब्रॉय को ना यहाँ पे इनके वॉर्म में डाला जाता है। तो जब इनके वॉर्म में डाला जाता है तो जब नौ महीने के बाद बच्चे पैदा होते हैं तो उसके बाद क्या होता है ना कि यहाँ पे जो एक जेनेटिक क्राइटेरिया होता है, एक जेनेटिक कैरेक्टरिस्टिक होती है जो कि पेरेंट्स से बच्चों में आती है। तो यहाँ पे क्या होता है ना कि ये जो जेनेटिक आपका जो कैरेक्टरिस्टिक आपका ट्रांसफॉर्म होता है पेरेंट्स टू चिल्ड्रन में, तो यहाँ पे आपकी जो ओरिजिनल पेरेंट्स है उन्हीं का यहाँ पे आपका जेनेटिक कैरेक्टरिस्टिक ट्रांसफ़र होगा, ना कि ये सरोगेट मदर का यहाँ पे जेनेटिक कैरेक्टरिस्टिक ट्रांसफ़र ट्रांसफ़र होगा। तो इस चीज़ को यहाँ पे आपका जेस्टेशनल सरोगेसी में कहा गया। तो ये तीन तरीके की सरोगेसी है। हालांकि हमारे इंडिया में आप देखोगे तो दो ही तरीके की चलती है, अल्ट्रुस्टिक सरोगेसी और कमर्शियल सरोगेसी में, लेकिन फिर भी हमारे यहाँ कमर्शियल सरोगेसी को बैन करने की बात की गई है और अलाउड है सिर्फ यहाँ पे अल्ट्रुस्टिक सरोगेसी। अल्ट्रुस्टिक सरोगेसी में क्या होगा कि यहाँ पे आप लोग जो भी सरोगेट मदर होंगे उनको पे नहीं करना है। सेकंड थिंग कि वो आपके रिलेटिव होनी चाहिए, यानी कि जो भी कपल है उनके रिलेटिव ही होनी चाहिए। थर्ड थिंग जो यहाँ पे आपके सरोगेट मदर बनेगी वो मैरिड होनी चाहिए, उनका अपना खुद का बच्चा होना चाहिए। और जो कपल यहाँ पे सरोगेट के लिए, सरोगेसी के लिए यहाँ पे अगर चाहते हैं कि वो सरोगेट मदर बने, कोई भी उनके लिए सरोगेट मदर बने तो एटलीस्ट उनकी शादी की पाँच साल होनी चाहिए। तो ये सारी टर्म्स एंड कैटेगरी है जिसको कि आपको याद रखना होगा। तो इतनी ये रही इस क्वेश्चन का आंसर। तो आज आप लोग के लिए कोई क्वेश्चन नहीं है क्योंकि अभी थोड़ा सा मेरे मेरे पास टाइम की कमी है, इसलिए मैं क्वेश्चन नहीं बना पाई और आप लोग के लिए ये लेसन लेकर आ रही हूँ। तो कोई ना मैं तो मैं जो नेक्स्ट लेसन लूँगी ना उसी में मैं एक साथ पूछ लूँगी। ओके, आ जाइए अब हम लोग अपनी टॉपिक्स को स्टार्ट करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपनी आर्टिकल जो कि है denotified nomadic and semi nomadic communities के बारे में। पहले समझते हैं कि न्यूज़ में क्यों थी, फिर डिटेल में देखने वाले इनके बारे में। अगर हम लोग देखें यहाँ पे हमारे यहाँ क्या इम्प्लीमेंटेशन हो रही है, एनआरसी हो रही है, एनपीआर हो रही है, तो डी नोटिफाइड और नोमैडिक और सेमी नोमैडिक टाइप्स के जो मध्य प्रदेश के लोग हैं, ट्राइबल एरिया है, यहाँ पे सेवन टू एट परसेंट इनका स्टेट का पॉपुलेशन है। तो ये इनको ऐसा लग रहा है ना कि इनकी सिटीजनशिप कहीं ना कहीं इसकी लॉस हो जाएगी, यानी कि ये जो नागरिकता का अधिकार इनको दिया गया है अब ये इनका जो है नागरिकता चला जाएगा। तो ये इस चीज़ को लेकर काफ़ी ज़्यादा टेंशन में है। तो टेंशन में है तो टेंशन में इसलिए है क्योंकि हमारे यहाँ डिफरेंट वेराइटीज़ के यहाँ पे सिटीजनशिप लेके बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। पहले तो एक सिटीजनशिप जो कैब आया था, यानी कि ये तो कैब है, बिल है, लेकिन सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट जो आई 2019 की, उससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई क्योंकि यहाँ पे कहा जा रहा था, प्रॉब्लम यही हुई क्योंकि हम लोग जो है अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश से जो है नॉन मुस्लिम कम्युनिटीज़ को यहाँ पे हम लोग बुला रहे थे और बुला रहे थे क्या बुला रहे हैं, मतलब कि हम लोग जो है यहाँ पे अलाउ किए हैं कि नॉन कम्युनिटीज़ जो नॉन मुस्लिम कम्युनिटीज़ है वो हमारे यहाँ आ सकती है, यानी कि जो माइनॉरिटीज़ के हैं कम्युनिटीज़ उनको हम लोग अपने कंट्रीज़ में जो है शरण दे रहे हैं। तो इस चीज़ को लेकर प्रॉब्लम हो रही थी। अब यहाँ पे एक बात आती है एनआरसी, जिसको हम लोग कहते हैं कि नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजनशिप, और एक होती है एनपीआर। तो इन दोनों में डिफरेंस क्या होती है? सबसे पहले है कि एनपीआर जो है national register, national population register, यानी कि यहाँ पे क्या है कि जो भी इंडिया में यूजुअली जो रह रहे हैं, चाहे वो हमारे इंडिया के सिटीजन्स हो या फिर हमारे यहाँ के आ, हमारे यहाँ कोई रहने वाले फॉरेनर हो, उनको यहाँ पे जो है इस लिस्ट में अपना नाम शामिल कराना होगा, ये कंपलसरी है। यूजुअली जो पिछले छः महीने से रह रहे हैं या फिर आगे आने वाले छः महीने भी हमारे कंट्री में रहेंगे तो उनको बस इस एनपीआर में रजिस्टर कराना है। अब एनआरसी क्या है? नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजनशिप, यानी कि ये बेसिकली देखता है कि हमारे कंट्री में सिटीजनशिप कौन है, कौन कौन नागरिकता है, फॉरेनर को इसमें एक्सक्लूड किया गया है और इसमें इंक्लूड किया गया है। ये हमारी एनआरसी जो है अभी तक आप देखोगे तो असम वाले स्टेट में इसको कंक्लूड किया गया है और कंक्लूड करने के बाद भी यहाँ पे 19 लाख ऐसे लोग निकल कर आए हैं जिनका नाम यहाँ पे एनआरसी में नहीं इनलिस्ट हो पाया और उनको एज ए फॉरेनर ट्रीट किया जा रहा है। तो आगे क्या हो रहा है उनका वो तो हम लोग देख ही चुके हैं, लेकिन बात बस इतना सा डिफरेंस है। तो ये जो यहाँ पे आपका बातें निकल कर आ रही है तो इससे मध्य प्रदेश के जो इस तरीके के लोग हैं, यानी कि ट्राइबल लोग हैं जो डी नोटिफाइड नोमैडिक और सेमी नोमैडिक है, उनको ऐसा लग रहा है कि उनका सिटीजनशिप कहीं ना कहीं खो जाएगा। अब डिटेल में आकर देखते हैं। जब ब्रिटिश कॉलोनियल रूल थी तो यहाँ पे आप देखोगे कि अगर लोकल गवर्नमेंट के पास यहाँ पे रीज़न था कि वो यहाँ पे किसी भी गैंग और ट्राइब को अगर बिलीव करे या फिर एडिक्टेड है वो किसी भी systematic commission of non bailable offence का, तब ये रजिस्टर किया जाता था क्रिमिनल ट्राइब के अंदर। और ये उस समय की कानून थी क्रिमिनल ट्राइब एक्ट 1981। यानी कि ब्रिटिश गवर्नमेंट को अगर ऐसा लगता था किसी भी ट्राइब के ऊपर या फिर किसी भी कम्युनिटी के ऊपर अगर उनको ऐसा शक होता था कि ये किसी भी तरीके का क्रिमिनल एक्टिविटीज़ करेंगे और इसको इस तरीके के एक्टिविटीज़ करने के लिए उनको नॉन बेलेबल ऑफेंस में डालना चाहिए, यानी कि ऐसा अपराध किए है वो कि उनको अब बेल भी नहीं मिलना चाहिए, तो इस तरीके का सिंपल अपराध के लिए जो है ना उनको क्रिमिनल एक्ट में डाल दिया जाता था। तो नेक्स्ट क्या हुआ कि फिर यहाँ पे क्रिमिनल एक्ट हमारी 1924 की आई और इस एक्ट के तहत क्या हुआ कि जो भी लोकल गवर्नमेंट है वो यहाँ पे रिफॉर्मेटरी स्कूल को भी इस्टेब्लिश कर सकती है और एक अलग से यहाँ पे जो है क्रिमिनल ट्राइब चिल्ड्रन को भी जो उनके पेरेंट्स हैं या फिर गार्जियन है, जब उनको इस स्कूल में प्लेस किया जाता है तो ये भी आपका यहाँ पे रखा जाएगा, बच्चों को यहाँ पे रखा जाएगा। तो ये चीज़ का प्रोविज़न जो है 1924 में आया, यानी कि जितने भी यहाँ पे आपके जो ट्राइब्स हैं उनको अब कहाँ लाना है तो रिफॉर्मेटरी स्कूल में, यानी कि एक तरीके का स्कूल है जहाँ पे उनके पेरेंट्स और बच्चों को यहाँ पे जो है अलग से जो है क्रिमिनल ट्राइब जो बच्चे हैं उनको भी यहाँ पे लाया जाएगा। उसके बाद नोमैडिक ट्राइब्स और डी नोटिफाइड ट्राइब, कहने का मतलब है कि दोनों को पहले क्या था कि जब सरकार हमारे यहाँ जो ब्रिटिश सरकार हमारे यहाँ शासन करती थी तो उस समय जो है ना क्रिमिनल टाइप्स ट्राइब्स के अंदर जो है इनको रखा जाता था, नोमैडिक ट्राइब्स और डी नोटिफाइड को। फिर बहुत सारे जो डी नोटिफाइड ट्राइब्स थे ना वो हमारे शेड्यूल कास्ट के थे, शेड्यूल ट्राइब्स के थे और अदर बैकवर्ड कैटेगरीज के भी थे, ओबीसी कैटेगरीज में भी थे। लेकिन यहाँ पे अनंत श्याम अय्यंगार कमेटी का जब गठन हुआ तो उसके बाद यहाँ पे जो क्रिमिनल ट्राइब एक्ट है इसको हटा दिया गया 1949 में, यानी कि जब हमारी कंट्री आज़ाद हो गई 1947 में, दो साल के बाद इस तरीके का जो एक्ट था क्रिमिनल ट्राइबल एक्ट जो था उसको हम लोग हटा दिए और जो क्राइम क्रिमिनल ट्राइब्स थे उनको डी नोटिफाइड किए, यानी कि पहले वो नोटिफाइड थे, नोटिफाइड कैसे थे तो उनको देखा जाता था कि वो क्रिमिनल है, ये ट्राइबल ग्रुप, ये ट्राइबल कम्युनिटी क्रिमिनल है, तो उनको इस एक्ट में रख दिया गया था। लेकिन इसके बाद क्या हुआ कि हम लोग इनको डी नोटिफाइड कर दिए 1952 में, जब यहाँ पे एक एक्ट को रिप्लेस किया गया हैबिचुअल ऑफेंस ऑफेंडर एक्ट 1952 का। तो इस एक्ट को लाकर जो है ना हम लोग इस तरीके के ट्राइबल कम्युनिटी को जिनको ब्रिटिश सरकार के द्वारा इनको रखा गया था क्रिमिनल कैटेगरी में, तो उनको से हम लोग इनको बाहर निकाले। 2002 में क्या हुआ कि जस्टिस वेंकटेचला जो कमीशन है उन्होंने रिकमेंड करी थी कि एक प्रोग्राम को स्ट्रेंथन करने के लिए जो कि इकोनॉमिक और एजुकेशनल डेवलपमेंट कर सके डी नोटिफाइड ट्राइब्स के लिए, तो वो होनी चाहिए। साथ ही यहाँ पे रिकमेंड भी किया गया था कि एक स्पेशल कमीशन हो जो कि यहाँ पे डी नोटिफाइड जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं उनकी क्या ज़रूरत है और उनकी क्या प्रॉब्लम है, ये सारी चीज़ों को देखें। उसके बाद कंसिक्वेंटली क्या हुआ कि national commission for denotified nomadic and semi nomadic tribes को जो है 2005 में बनाया गया और इनकी चेयरमैनशिप किसके अंदर में थी तो बाल कृष्ण सिडके रेनके के अंदर थी, जो कि इनकी सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन को स्टडी कर रहे थे और इस ग्रुप को किस तरीके की चीज़ों की ज़रूरत है वो सारी चीज़ें यहाँ पे देखी जा रही थी।
फिर दूसरी भी यहाँ पे बनी national commission for denotified nomadic and semi nomadic tribe, जिनको यहाँ पे बीकू रामजी इद्देत के द्वारा यहाँ पे चेयर किया गया और ये बनाया गया था 2015 में। तीन साल के पीरियड के लिए इसको बनाया गया था। इन्होंने अपनी रिपोर्ट रखी थी और वो भी यहाँ पे कि डी नोटिफाइड नोमैडिक और सेमी नोमैडिक ट्राइब्स जो है 2018 में उनके आवाज़ों को लेकर, यानी कि उनकी जो डिमांड थी उनके लिए एक रिपोर्ट यहाँ पे प्रस्तुत किया गया था। इसी के साथ यहाँ पे इद्दत कमीशन की जो रिकमेंडेशन थी, यूनियन कैबिनेट जो है यहाँ पे एक परमानेंट डेवलपमेंट और एक वेलफेयर वेलफेयर बोर्ड को भी ना अप्रूव की थी, वो भी सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के तहत, जहाँ पे ये काम जो किया जा रहा था वो ministry of social justice and empowerment के तहत यहाँ पे काम किया जा रहा था। बहुत सारी चैलेंजेस है जो कि डी नोटिफाइड ट्राइबल ग्रुप जो है वो फेस करती है, जैसे कि सोशल डिस्क्रिमिनेशन है, उनको उनको जो है आप लोग देखते हो कि वो रेगुलर जो है हमारे सोसाइटी में इंक्लूड नहीं होते, वो बहुत ही ज़्यादा आइसोलेट रहते हैं, उनका अपना सोसाइटी होता है, उनके अपने फैमिली मेम्बर होते हैं, वो उन्हीं के साथ रहते हैं। इकोनॉमिक हार्डशिप है, मेनली वो बहुत कम, साथ ही डिक्लाइन देखने को मिलता है, उनकी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा कम होते जा रही है, उनको सेंसस डेटा का सेंसस डेटा में भी कमी है। जो हम लोग सेंसस करते हैं, जनगणना करते हैं हर एक दस साल में, लास्ट जो है 2011 में हुई थी, अब यहाँ पे 2021 में होने वाली है, यानी कि नेक्स्ट ईयर जनगणना होने वाली है हमारे यहाँ सेंसस। तो सेंसस में भी इनकी पॉपुलेशन को बहुत कम ही इंक्लूड किया जाता है। साथ ही लार्ज स्केल में एक्सक्लूजन है, बहुत बड़े मात्रा में जो है इनको हम लोग बाहर रखे हैं हर एक चीज़ में। इनको ना ही हम लोग जो है स्कूल की फैसिलिटी देते हैं, ना ही हेल्थ की फैसिलिटी देते हैं, ना ही हॉस्पिटल की फैसिलिटी देते हैं, ना ही कोई और भी फैसिलिटी जो कि एक ह्यूमन बीइंग होने के नाते और इंडिया के सिटीजन होने के नाते हम लोग को मिलता है। तो ये सारी प्रॉब्लम है ये ट्राइबल एरिया की। अब आते हैं सेकंड आर्टिकल जो कि है वन धन विकास केंद्र। अगेन वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है क्योंकि recently ministry of tribal affair affairs ने ये प्रपोज की है कि वन धन जो विकास केंद्र है इसको और एक्सपेंड किया जाए और बढ़ाया जाए। तो वन धन स्कीम है, वन धन मतलब कि समझ रहे हो कि पेड़ पौधे हैं वो हमारे लिए एक धन ही है, उसके लिए यहाँ पे एक स्कीम लाई गई है। अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो इसकी कंपोनेंट को लेकर जो कि यहाँ पे marketing of minor forest produce जो है ना, यहाँ पे माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस जो है इनकी मार्केटिंग का एक मैकेनिज्म है और यहाँ पे मिनिमम सपोर्ट प्राइस देके और यहाँ पे जो वैल्यू चेन है उसको डेवलप करके। मिनिमम सपोर्ट प्राइस क्या होता है कि सरकार यहाँ पे जो है जो भी यहाँ पे नोटिफाइड जो आपकी मिनिस्ट्री है वो यहाँ पे मिनिमम सपोर्ट प्राइस देगी, यानी कि मिनिमम यहाँ पे प्राइस लगाएगी माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस में। ये एक तरीके का इनिशिएटिव है जहाँ पे आप लोग देखते हो कि ट्राइबल कम्युनिटी अधिकतर जंगल वगैरह में रहते हैं, तो उनका लाइवलीहुड जो है ना पूरी तरीके से इस वो जंगल में ही डिपेंडेंट होता है, वन वगैरह में डिपेंडेंट होता है। वो लकड़ियाँ वगैरह काट के लाते हैं, उसी में वो खाना वाना बनाते हैं और जंगल से ही खाना पीना और अपना भरण पोषण पूरा करते हैं। तो उनकी जो लाइवलीहुड जनरेशन है ट्राइबल की वो यहाँ पे जो है उनके जंगलों में ही होती है, इसलिए वन जो है उनके लिए एक धन का काम है। अगर वन ना हो तो उनकी लाइफ जो है बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगी। तो ये जो प्रोग्राम है इसका एम यही है कि ट्रेडिशनल नॉलेज को और स्किल सेट जो ट्राइबल के पास है ना उनको यहाँ पे टैप करना है और यहाँ पे कुछ टेक्नोलॉजीज़ आईटीज़ को भी इंक्लूड करनी है जिसके थ्रू हर एक स्टेज में हम लोग इसको अपग्रेड कर सकें और एक अच्छा खासा इनकी जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ है उसमें हम लोग इनको कन्वर्ट कर सकें। वन धन स्कीम में क्या करना है कि ट्राइफेड है जो कि फैसिलिटेट करेगी कि यहाँ पे एमएफपी यानी कि माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस जो है इसके, इससे लीड जो मल्टीपर्पज़ वन धन विकास केंद्र है उसकी स्टैब्लिशमेंट हो पाएगी। एक cluster of ten self help group होगी जिसमें ट्राइबल थर्टी ट्राइबल यहाँ पे आपकी माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूसर्स गैदर्स होंगे हर एक में, और ये हर एक आपका ट्राइबल एरिया में होगा। हर एक केंद्र आप देखोगे कि कॉमन फैसिलिटी सेंटर जैसा काम करेगी जहाँ पे आपका वैल्यू एडिशंस का प्रोक्योरमेंट होगा, वो भी लोकली अवेलेबल जितने भी माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूसर्स हैं और स्किल बेस्ड हैंडीक्राफ्ट है। ट्रेनिंग और टेक्निकल सपोर्ट भी यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा ट्राइफेड में। आगे हम लोग ट्राइफेड के बारे में डिटेल देख लेंगे। साथ ही जो स्कीम है ये आपका इंप्लीमेंट किया जाएगा मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के तहत और यहाँ पे नोडल नोडल डिपार्टमेंट होगी ये, और यहाँ पे सेंट्रल लेवल पे ट्राइफेड की बात करें तो ये नोडल एजेंसी होगी नेशनल लेवल पे। तो सेंट्रल लेवल पे कौन है तो मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स है, और नेशनल लेवल पे कौन है तो ट्राइफेड है। अगर यहाँ पे स्टेट लेवल पे भी देखें तो स्टेट नोडल एजेंसी है वो भी माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस के लिए, और डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर है जो कि यहाँ पे एक अच्छा खासा रोल प्ले करेंगे इस स्कीम को इम्प्लीमेंट करने में, वो भी ग्रास रूट लेवल पे, यानी कि बॉटम लेवल पे जो है अच्छे तरीके से ये स्कीम जो है आपका इम्प्लीमेंट हो पाए और हर एक ट्राइबल कम्युनिटी के लोगों को इस तरीके के स्कीम का जो है फ़ायदा मिल सके। लोकली अगर हम लोग देखें कुछ केंद्र है जिसको यहाँ पे प्रपोज किया गया है कि वो यहाँ पे मैनेजिंग कमेटी के द्वारा मैनेज किया जाएगा और इसमें कुछ रिप्रेजेंटेशन होंगे वन धन आपकी जो सेल्फ हेल्प ग्रुप है ना तो उसको एक क्लस्टर में यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन होगा, यानी कि सेल्फ हेल्प ग्रुप में आप देखोगे कि मैक्सिमम यहाँ पे जो है मैक्सिमम नहीं मिनिमम टेन मेंबर्स होते हैं और खुद का ही ये ऐसा ग्रुप है जो कि खुद के ही आ, कामों से ये खुद का ही हेल्प करते हैं। साथ ही इसका एम है कि बहुत सारे स्कीम्स को यहाँ पे कन्वर्ज करना है। इनिशिएटिव होना चाहिए सेंटर और स्टेट लेवल का, डिपार्टमेंट का, एजेंसी का और इंस्टीट्यूशन का। इसके अलावा अगर हम लोग देखें तो पार्टनरशिप मॉडल है जो कि बैंकों के साथ, पीएसयू के साथ, प्राइवेट सेक्टर के साथ भी यहाँ पे एक्सप्लोर किया जाएगा और साथ ही साथ उनके जो एक्टिव पार्टिसिपेशन होगी और फिनेंशियल असिस्टेंस भी यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। अब ट्राइफेड के बारे में देख लेते हैं। TRIFED stand for tribal cooperative marketing development federation of India है, जो कि 1987 में इसको बनाया गया था। ये नेशनल लेवल अपेक्स ऑर्गेनाइजेशन है जो कि यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल किसके अंदर है तो मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के अंदर है। अल्टीमेट इनका ऑब्जेक्टिव क्या है कि जितने भी ट्राइबल पीपल है ना हमारे कंट्री में, उनकी इकोनॉमिक डेवलपमेंट ये करती है और इस तरीके से करती है कि मार्केटिंग डेवलपमेंट भी ट्राइबल प्रोडक्ट का अच्छे तरीके से हो सके जिसमें उनकी लाइवलीहुड डिपेंडेंट है। अब यहाँ पे माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस की बात कर रहे हैं तो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस को हम लोग यहाँ पे नॉन टिम्बर फॉरेस्ट प्रोड्यूस भी कहते हैं। एक मेजर सोर्स ऑफ लाइवलीहुड है। यहाँ पे इनको जो ट्राइबल पीपल्स को इससे क्या मिलता है तो इससे न्यूट्रिशन मिलता है, मेडिसिनल नीड्स मिलती है। मान लीजिए ये ये क्योंकि ट्राइबल पीपल बहुत ज़्यादा अलग रहते हैं, एक आइसोलेट एरिया है, जंगल वगैरह में रहते हैं, तो उनको कुछ कट फट जाती है, उनको कुछ बीमारी वगैरह भी होता है ना, तो वो आते नहीं है दुकान में यहाँ पर दवा लेने के लिए। वो क्या करते हैं कि जैसे नीम के पेड़ हो गए या फिर और भी ऐसे बहुत सारे ट्रीज़ है जो कि मेडिसिनल पर्पज़ के लिए इस्तेमाल होता है, तो उनसे वो जो है ना पेड़ से ही वो मेडिसिनल नीड्स भी पूरा करते हैं। कैश इनकम भी उनको large number of schedule tribes में देखने को मिलता है कि वो उनसे कैश भी लेते हैं और जो कि इस जंगल में या जंगल के चारों ओर रहते हैं। तो ये उनका माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस हो गया। जो मैकेनिज्म है माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस का मार्केटिंग का, वो यहाँ पे मिनिमम सपोर्ट प्राइस से है और डेवलपमेंट होना चाहिए एक वैल्यू चेन जो कि यहाँ पे माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस स्कीम के तहत है। तो ये अच्छा खासा एक स्कीम है वन धन जो है मेनली यहाँ पे आप लोग देखोगे कि ट्राइबल पीपल के लिए ही लाया गया। तो मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स जो है वो यहाँ पे नोडल मिनिस्टर होंगे कि वो इस तरीके के स्कीम को बेटर तरीके से इंप्लीमेंट कर सकें। मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है ना वो यहाँ पे डिटरमाइन किया जाएगा। जो, इसमें जो मिनिस्ट्री है ministry of social justice and ये जो है इनके द्वारा यहाँ पे आपका जो है या मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के द्वारा यहाँ पे आपका जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है उसको डिटरमाइन किया जाएगा। जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस का परचेज करने का, वो भी एमएसपी में, तो ये भी आपका स्टेट डिजाइंड एजेंसीज होंगे। हर एक स्टेट में आपको देखने को मिलेगा कि ट्राइबल एरिया है, मध्य प्रदेश में, झारखंड में, तो इस तरीके से वहाँ पे ट्राइबल एरिया है, तो उनके अपने खुद का जो यहाँ पे माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस है और उसमें जो एमएसपी लगाना है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, यानी कि मिनिमम प्राइस में जो सरकार उसको खरीदती है, तो ये यहाँ पे जो है हर एक स्टेट का अपना अलग अलग होगा। ये जो स्कीम है ये सारे स्टेट में एप्लीकेबल है, ऐसा नहीं है कि कुछ ही कुछ ही स्टेट में है। साथ ही इस स्कीम में सपोर्ट क्या है कि प्राइमरी वैल्यू एडिशन भी है, साथ ही यहाँ पे आपका सप्लाई चेन इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड किया जाएगा, जैसे कि अच्छा खासा कोल्ड स्टोरेज हो, अच्छी खासी वेयर हाउस हो, जहाँ पे जो इनका माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूसर्स है, माइनर जो छोटे छोटे आपका जो प्रोड्यूस फॉरेस्ट जो ये प्रोड्यूस करते हैं, प्रोडक्ट लाते हैं, तो उनको जो है अच्छे तरीके से एक स्टोरेज में रख सके, वेयर हाउस में रख सके लंबे समय के लिए, तो ये सारी भी फैसिलिटी उनको प्रोवाइड की जाएगी। अब आते हैं नेक्स्ट है एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल। तो ये है क्या? More than 400 Eklavya model residential school जो है वो ट्राइबल एरिया में 2022 तक इसको सेटअप करना है। अब इसमें है क्या, ये किस तरीके के स्कूल है, इसको देखते हैं। सबसे पहले ये समझिए कि मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स, क्योंकि ये ट्राइबल बच्चों के लिए है, तो यहाँ पे कौन मिनिस्ट्री काम करेगी? मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स है, जो कि एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल को ट्राइबल एरिया में जो है इम्प्लीमेंट करेगी। अब यहाँ पे देख लेते हैं, ये जो एकलव्य स्कूल है ये यहाँ पे स्टेट और यूटीज़ में आपका सेटअप किया जाएगा और ग्रांट दी जाएगी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के आर्टिकल 251 के 275 के 1 के तहत। तो यहाँ पे सेंटर से स्टेट को ग्रांट दिया जाता है, तो ये ग्रांट के पर्पज़ से ही यहाँ पे आपका स्कूल को सेटअप किया जाएगा। मैनेजमेंट जो हर एक यहाँ पे एकलव्य स्कूल का किया जाएगा ये एक कमेटी के अंदर किया जाएगा, जिसमें कि यहाँ पे कुछ अलग लोग भी होंगे। साथ ही यहाँ पे रेपुटेटेड जो लोकल एनजीओज वगैरह है वो यहाँ पे इंक्लूड होंगे। जो भी एनजीओ अगर एजुकेशन से रिलेटेड अगर काम करती है तो उनको यहाँ पे कमेटी में रखा जाएगा। ऑब्जेक्टिव क्या है इस तरीके के एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल का, यानी कि एक ऐसा स्कूल है जहाँ पे रेसिडेंशियल फैसिलिटी भी है, ट्राइबल बच्चों को रखा भी जाएगा। तो यहाँ पे क्वालिटी मिडिल और हाई लेवल एजुकेशन प्रोवाइड की जाएगी। यहाँ पे शेड्यूल ट्राइब स्टूडेंट्स को जो कि रिमोट एरिया में रहते हैं। साथ ही उनको रिजर्वेशन भी दिया जाएगा हाई और प्रोफेशनल एजुकेशन कोर्सेज में और जॉब में जो कि गवर्नमेंट और पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर में है। और साथ ही यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर भी कंस्ट्रक्ट की जाएगी जिससे कि उनको यहाँ पे एजुकेशन प्रोवाइड किया जाए। फिजिकल, इन्वायरमेंटल और कल्चर नीड्स जो भी स्टूडेंट लाइफ की है वो सारी चीज़ें यहाँ पे फुलफिल की जाएगी। तो याद रखना है कि ये एक स्कूल है, ट्राइबल बच्चों के लिए है, यहाँ पे उनके रहने का भी पूरा इंतजाम है। साथ ही मिडिल और हाई लेवल एजुकेशन यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। सेंटर की तरफ से ग्रांट दी जाएगी तभी इस तरीके का आपका प्रोवाइड किया जाएगा। आगे चल के अगर इनको जॉब वगैरह लेना है गवर्नमेंट, पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर में तो वहाँ पे रिजर्वेशन की फैसिलिटी भी दी जाएगी। और इस स्कीम को यहाँ पे, इस स्कूल को इस्टेब्लिश करने के लिए यहाँ पे कौन मिनिस्ट्री इंक्लूड है, तो मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स है। इतनी सारी बात है जो कि आप लोग को ध्यान में रखनी है। अब आते हैं एजुकेशन से रिलेटेड जितनी भी सोशल टॉपिक्स है उसको देख लेते हैं। सबसे पहले आप लोग को पता है कि हमारे यहाँ जो है अब न्यू यहाँ पे एक एजुकेशन पॉलिसी आने वाली है और जिसको ड्राफ्ट किया जा रहा है, अभी अभी कानून बनी नहीं है। तो ये है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी। न्यूज़ में इसलिए थी क्योंकि यहाँ पे एक कमेटी है, doctor K Kasturi Rangan committee, very famous committee है ये। इसकी और भी रिपोर्ट है जो कि हम लोग देखेंगे। तो ये जो कमेटी है इन्होंने अपनी रिपोर्ट को सबमिट करी है कि एक हमारे यहाँ ज़रूरत है कि अब हम लोग न्यू नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2019 को लेकर आए और ये ministry of human resource development, जहाँ भी एजुकेशन की बात आ जाती है वहाँ पे एचआरडी खड़े हो जाती है। ये मिनिस्ट्री है जो कि पूरी तरीके से एजुकेशन को संभालती है। अब बैकग्राउंड में चल के देखते हैं, इंडिया में आप देखोगे तो दो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है, 1968 की है, 1986 की है। साथ ही इसका विज़न क्या है कि यहाँ पे जो है एक अच्छा खासा हम लोग को इंडिया को एक सेंटर्ड एजुकेशन सिस्टम बनाना है जिसमें डायरेक्टली हम लोग अपने नेशन को ट्रांसफॉर्म कर सकें और एक इक्विटेबल और वाइब्रेंट नॉलेज सोसाइटी में कैसे होगा। तो एक हाई क्वालिटी एजुकेशन अगर हम लोग सबको प्रोवाइड करेंगे तो हमारी इंडिया जो है एक अच्छे खासे चीज़ों में एक ट्रांसफॉर्म हो सकती है। अब यहाँ पे देख लेते हैं कि नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन जो 1986 की है और प्रोग्राम ऑफ एक्शन 1992 की है, तो इसकी मेन ऑब्जेक्टिव के बारे में थोड़ा सा नज़र डाल लेते हैं। यहाँ पे क्या है कि एक नेशनल सिस्टम ऑफ एजुकेशन को इस्टेब्लिश किया गया जिसमें सारे स्टूडेंट को इररिस्पेक्टिव ऑफ कास्ट कि वो किस कास्ट से आते हैं, किस क्रीड से आते हैं, क्या उनका सेक्स है, क्या रिलीजन वो अपनाए हुए हैं, इन सारी चीज़ों को अलग रख के उनको एजुकेशन प्रोवाइड किया जाता है और एक अच्छे क्वालिटी का एजुकेशन प्रोवाइड किया जाता है। अब यहाँ पे जो नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन 1986 की है, इसकी ऑब्जेक्टिव क्या है? इसकी ऑब्जेक्टिव है कि यूनिवर्सल एक्सेस होना चाहिए और इनरोलमेंट होनी चाहिए, यूनिवर्सल रिटेंशन होना चाहिए बच्चों का। कब तक? तो बच्चों की एज अगर 14 ईयर्स तक है तो उनको यहाँ पे पूरी तरीके से स्टडी प्रोवाइड करना है। एक सस्टेनेबल इंप्रूवमेंट होनी चाहिए हमारे क्वालिटी एजुकेशन में, यानी कि एक अच्छा खासा एजुकेशन में एक उसकी क्वालिटी इंप्रूव होनी चाहिए कि आज के बच्चों को अच्छे तरीके से एजुकेशन मिले और इस तरीके का एजुकेशन मिले कि आगे आने वाले जनरेशन को भी उससे भी बेटर लेवल का एजुकेशन मिल सके। साथ ही सारे बच्चों को यहाँ पे जो है एसेंशियल लेवल ऑफ जो लर्निंग है, जो सीखने का जो लेवल है, वो यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। तो ये मेन इसकी ऑब्जेक्टिव है। सेकेंडरी एजुकेशन की बात करें तो यहाँ पे एफर्ट्स लगाया गया है कि एक कंप्यूटर लिटरेसी होना चाहिए। आज के डेट में बच्चों को कंप्यूटर, मोबाइल ये सारी चीज़ों तो चलाने आनी ही चाहिए और ये सेकेंडरी लेवल इंस्टीट्यूशन की बात की जा रही है। साथ ही हायर एजुकेशन की बात करें तो देखिए यहाँ पे आपका जो प्राइमरी एजुकेशन है, प्राइमरी एजुकेशन वन से फाइव फिफ्थ क्लास तक होता है। सेकेंडरी एजुकेशन कब से होती है? तो सिक्स से आपकी जो है नाइन्थ क्लास से होती है। अब आपका हायर एजुकेशन जो है टेंथ से ये ट्वेल्व हो जाता है। तो इतना आप लोग को ध्यान रखना है। हायर एजुकेशन में बात करें तो यहाँ पे लोगों को एक अपॉर्चुनिटी देना है कि critical social, economic, culture, moral और स्पिरिचुअल इशूज़ जो है ना, इसको वो समझ सके, इसको वो देख सके। अब रीज़न क्या है? चलिए ठीक है, हमारे यहाँ तो इतना पहले से और दो इतने अच्छे अच्छे हमारे यहाँ एजुकेशन जो पॉलिसी है जिसमें कि सारे एस्पेक्ट को कवर किया जा रहा है, लेकिन क्या ज़रूरत है इसके बीच में कि हम लोग एक नया लेकर आ रहे हैं? तो बात यह है कि अब हमारी जो नॉलेज इकॉनमी है इसकी डिमांड चेंज हो रही है। आज के डेट में जो हम लोग ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में है तो हमारी जो यहाँ पे डिमांड है, जिस तरीके से आज तक चलते आए हैं एजुकेशन का सिस्टम और जिस तरीके से बच्चों को यहाँ पे ग्रोन अप किया जा रहा है, अब वैसा नहीं होना चाहिए। कुछ चीज़ें यहाँ पे मॉडिफाई करने की बात आ रही है। यहाँ पे क्या है कि हम लोग को सबसे ज़्यादा इम्फेसिस जो देना है ये न्यू स्किल्स में देना है। बच्चे पढ़ के तो निकल रहे हैं, बच्चे अच्छे खासे ग्रेजुएट हो रहे हैं, पीजी भी कर ले रहे हैं, लेकिन उनको उस तरीके का स्किल्स नहीं है जो एक्चुअली हम लोग को टेक्निकल फील्ड में ज़रूरत है, जो एक्चुअली कंपनीज़ को ज़रूरत होती है, जो एक्चुअली हमारे इकोनॉमिक एक्टिविटी में ज़रूरत है। तो उस तरीके का बच्चों में स्किल नहीं है, बच्चे बस पढ़ के निकल रहे हैं, डिग्री ले रहे हैं और कोई हिसाब किताब नहीं हो रहा है। तो स्किल पे फोकस करना है, इसलिए अब हम लोग को थोड़ा सा मॉडिफाई करना होगा अपने एजुकेशन सिस्टम को। नैरो टाइम लैग है, यानी कि यहाँ पे बहुत पतली सी टाइम कम की कमी आप लोगों को देखने को मिलेगा कि जो न्यू जनरेशन की, जो न्यू नॉलेज की जनरेशन है और उसके एप्लीकेशन का, यानी कि न्यू नॉलेज जो निकल कर आ रही है उसके जनरेशन का और उसके एप्लीकेशन में जो है एक बहुत कम आपको जो है यहाँ पे गैप देखने को मिलेगा। तो मेनली है कि बच्चों को यहाँ पे साइंस और टेक्नोलॉजी के फील्ड में और ज़्यादा यहाँ पे ग्रोन अप करना है। स्मॉल विंडो होना चाहिए इंडिया की डेमोग्राफिक डिविडेंड का। ये एक्सपेक्ट लगाया जा रहा है कि यहाँ पे सिर्फ जो है एक लिटिल ओवर ट्वेंटी ईयर्स तक ही हम लोग देखेंगे कि ये जो स्मॉल विंडो है इंडिया की डेमोग्राफिक डिविडेंड का। डेमोग्राफिक डिविडेंड कहने का मतलब है कि किसी भी कंट्री में अगर टोटल पॉपुलेशन है, टोटल पॉपुलेशन का यूथ पॉपुलेशन कितना है, अगर यूथ पॉपुलेशन ज़्यादा है तो हम लोग कहेंगे कि वहाँ की डेमोग्राफिक डिविडेंड बहुत ही अच्छी है। कहने का मतलब है कि यूथ पॉपुलेशन को हम लोग किससे काउंट करते हैं, तो ये आपकी आती है पंद्रह से सिक्सटी फाइव ईयर्स के एज में। तो सिक्सटी ईयर्स भी समटाइम्स आपको देखने को मिलेगा। ये अप्रॉक्स, ये आपका अप्रॉक्स मैं बता रही हूँ, ये आपका एग्जैक्ट नहीं है। तो इतने को हम लोग जो है ना कहीं कहीं भी ट्वेंटी फाइव से आपको जो है फिफ्टी फाइव तक का भी ये कहा जाता है कि ये हमारा जो है यूथ पॉपुलेशन है। तो यूथ पॉपुलेशन अगर है हमारे यहाँ, यूथ पॉपुलेशन कहने का मतलब है कि हमारे यहाँ उस तरीके के पॉपुलेशन जो कि कमा सकते हैं, जो कि अब अर्न करने के स्टेज में है, पढ़ाई लिखाई उनकी हो गई, अब अर्न करने के स्टेज में, तो ऐसी पॉपुलेशन हमारे इंडिया में बहुत ज़्यादा है। उसको हम लोग अच्छे तरीके से यूटिलाइज़ करेंगे, सारे बच्चों को एक अच्छा स्किल दे सॉरी स्किल देंगे तो हमारे यहाँ अनएम्प्लॉयमेंट कैसे होगी? हम लोग तो और भी देश से आगे बढ़ सकते हैं क्योंकि हम लोग सेकंड मोस्ट पॉपुलस कंट्री है आफ्टर चाइना। तो अगर हम लोग अपने से अपनी कंट्री के सारे बच्चों का एक उस तरीके से हम लोग उसको यूटिलाइज़ करें रिसोर्सेज के जैसा, क्योंकि वो हम लोग के इंडिया के एसेट है और हम लोग उनको रिसोर्सेज जैसा यूटिलाइज़ करेंगे तो हमारे इंडिया का ग्रोथ बहुत अच्छा होगा। साथ ही हमारे यहाँ कोई भी पुअर नहीं रहेगा। पोवर्टी की जो बात होती है ना, वो एजुकेशन की कमी के कारण बेसिकली होती है। लोगों को पढ़ा दो, बच्चों को पढ़ा दो तो वो अपना कल्याण खुद भी कर लेंगे और जब उनका अपना कल्याण हो जाएगा तो उनके Environment का यानी कि उनके फैमिली का भी कल्याण हो जाएगा। साथ ही यहाँ पे जो है ग्लोबल सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है, यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल फोर आप देखोगे तो यहाँ पे इसका गोल है कि inclusive ensure inclusive and equitable quality education provide करना है और life long learning opportunity provide करनी है सबको, वो भी ट्वेंटी थर्टी तक। तो अब सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का यहाँ पे आपका जो फंडा है वो ट्वेंटी थर्टी तक कंप्लीट करना है। टारगेट कब से चलते आ रहा है? ट्वेंटी फिफ्टीन से चलते आ रहा है। पंद्रह साल का यहाँ पे टाइम दिया गया है कि सत्रह गोल है और सत्रह गोल को पूरा करना है। इस गोल में से फोर्थ जो गोल है इसमें आपका एजुकेशन की बात की जाती है कि क्वालिटी एजुकेशन सबको प्रोवाइड करना है। तो ये जो गोल है इसको भी हम लोग को पूरा करना होगा और जिस तरीके से हमारे कंट्री में एजुकेशन सिस्टम है अगर वैसे ही चलता रहा तो ये गोल तो हम लोग आज क्या कभी भी पूरा नहीं कर पाएंगे। अब इस पॉलिसी में जो ड्राफ्ट करने की रिकमेंडेशन दी गई है तो देख लेते हैं कि इसमें क्या-क्या बात रखा गया है और किस-किस जगह पे यहाँ पे चेंज करने की बात की जा रही है, मॉडिफाई करने की बात की जा रही है। सबसे पहला है कि अर्ली चाइल्डहुड केयर और एजुकेशन पे बात है कि हमारे यहाँ न्यू करिकुलम फ्रेमवर्क होना चाहिए, इसको डेवलप करना है। तो यहाँ पे एनसीईआरटी को एक टास्क दिया जाए जिसमें कि दो पार्ट है। सबसे पहले कि एज ग्रुप होना चाहिए जीरो से तीन ईयर और उसके बाद जो है तीन से आठ ईयर, ये दो एज ग्रुप में आपको डिवाइड करना है। उसके बाद क्या है कि स्ट्रेंथनिंग करनी है, जो फैसिलिटी है उसको और ज़्यादा मजबूत करना है। आंगनवाड़ी जो सिस्टम्स होती है, आंगनवाड़ी जो महिलाएं होती है उनको और ज़्यादा मजबूत करना है, उनको और ज़्यादा यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी देना है कि वो घर घर जाके जो भी गरीब बच्चे हैं अगर वो नहीं पढ़ पाते तो उनको पढ़ाए, उनको सिखाए। Pre school with primary school जो है वो यहाँ पे पॉसिबल कराए। प्री स्कूल कहने का मतलब है कि आप लोग जो है primary, pre primary, primary, L K G, U K G, तो ये सारी जो है ना इसको हम लोग प्राइमरी स्कूल तक इंक्लूड करते हैं। स्टेट गवर्नमेंट की बात करें तो वो भी एक अच्छा खासा प्रोफेशनली जो क्वालिफाइड एडुकेटर्स हैं उनके कैडर को प्रिपेयर करें कि एक अच्छे खासे जो क्वालिफाइड एडुकेटर्स हैं वो यहाँ पे अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन का ख्याल रखें। उसके बाद हम लोग को लर्निंग फ्रेंडली Environment भी बनानी है, यानी कि ऐसा नहीं है कि बस पढ़े पढ़े और बच्चे जो है एग्जाम के डर से बस पढ़े, रट्टा मारे और एग्जाम पास करे और अच्छे मार्क्स लाए। और यहाँ पे फोकस क्या होता है कि मार्क्स अच्छा लाना, बच्चे सीख रहे हैं, कैसे सीख रहे हैं, साइंस को कैसे ले रहे हैं, मैथ्स उनको आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ये सारी चीज़ों पर फोकस तो नहीं किया जाता। हमारा बचपन भी कुछ ऐसे ही बीता है कि प्रेशराइज रहता है कि नहीं बच्चों को अच्छा मार्क्स लाना है और अच्छे मार्क्स के पीछे जो है भगा देते हैं। तो ऐसा नहीं करना है। लर्निंग बच्चों को एक सिखाने वाला Environment देना चाहिए कि बच्चे जो है ना पढ़ रहे हैं तो पढ़ने से ही कुछ नहीं होगा, वो सीखेंगे। आज के डेट में देखिए आप लोग जो है एनसीईआरटी पढ़ते हो तो आज के डेट में एनसीईआरटी फिर से आप लोग उठा रहे हो। कब उठा रहे हो? शायद कुछ बच्चे ग्रेजुएशन में होंगे, शायद कुछ बच्चे ग्रेजुएशन पार कर लिए होंगे, पीजी भी कर लिए होंगे, मैरिड भी होंगे, तो डिफरेंट कैटेगरी के लोग हैं यहाँ पे। तो आप लोग अल्टीमेटली UPSC के प्रिपरेशन में जुट रहे हो या फिर STATE_PCS की में जुट रहे हो, तो आप लोग क्या किए, एनसीईआरटी उठा लिए, उठा लिए ना एनसीईआरटी। मान लीजिए कि एनसीईआरटी अगर स्कूल में ही अच्छे से पढ़े होते तो आज के डेट में इतना ज़्यादा एनसीईआरटी पे फोकस करने का ज़रूरत ही नहीं पड़ता। आज भी आप लोग जो एन उठा के पढ़ते हो तो आप लोग को लगता होगा कि ये सारी चीज़ें तो कभी पढ़ी नहीं है। मैं सारे सब्जेक्ट की बात नहीं कर रही हूँ और सारे लोगों की बात नहीं कर रही हूँ। कुछ इसमें कहते हैं ना कि आउटस्टैंडिंग पर्सन भी होते हैं जो कि आज के भी डेट में स्कूल की सारी बातें याद है, स्कूल की सारी पढ़ाई याद है, तो वो बच्चों की मैं बात नहीं कर रही हूँ। कुछ बच्चे हैं जैसे कि आप लोग भी रियलाइज़ किए होंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबा गैप हो जाता है स्कूल के बाद आपका ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन के बाद आपकी जॉब, उसके बाद आप लोग सोचते हो कि चलो अब UPSC की तैयारी कर ले, तो इस तरीके से एन उठाते हो तो आप लोग कहीं ना कहीं को रिलेट कर पाते होंगे कि यार ये सारी चीज़ें तो नहीं दिख रही है, कुछ भी समझ नहीं आ रहा है। समझ में तो आता है लेकिन ऐसा लगता होगा कि कभी पढ़ा नहीं है, कभी सुना नहीं है, ये तो पहली बार पता चल रहा है। तो ये क्या है ना कि हम लोग जो है स्कूल में क्या किए हैं, हम लोग सिर्फ रट्टा मारे हैं, एग्जाम के लिए, मार्क्स के लिए हम लोग पढ़ के निकल गए, समझे नहीं चीज़ों को। जो चीज़ें हम लोग स्कूल में समझ गए ना वो हम लोग आज तक भी नहीं भूले हैं, ये चीज़ भी आप लोग इसको फील करते होंगे। तो इसलिए हम लोग को अपने कंट्री में और अपने जगह पे एजुकेशन सिस्टम में इस चीज़ का सबसे मेनली बदलाव करना है। बच्चों को ये प्रेशराइज नहीं करना है कि आप लोग जो है एग्जाम के लिए पढ़ो, मार्क्स के लिए पढ़ो। आप लोग इसलिए पढ़ो क्योंकि आप लोग को सीखना है, आगे चल के एक अच्छा आदमी बनना है, एक अच्छा इंसान बनना है और एक अच्छे जॉब में जाना है। साथ ही यहाँ पे जो right to inform right to education act है इसको और ज़्यादा एक्सटेंड करने का बात किया जा रहा है और इसमें जो अर्ली चाइल्डहुड केयर और एजुकेशन है इसको भी यहाँ पे इंक्लूड करने की बात की जा रही है। मेनली हम लोग बात क्या करते हैं, छः से चौदह साल के बच्चों को फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करने की बात करते हैं। बट यहाँ पे इनका कहना है, कस्तूरी रंजन जी का कहना है कि छः से चौदह साल ही क्यों, इससे पहले का साल कहाँ गया, पाँच साल बच्चे क्या करेंगे। पाँच साल जो है बच्चों का जो स्टार्टिंग फेज़ होता है ना, बच्चे एक ब्लैंक शीट के जैसा होते हैं, उनको आप जैसा सिखाते जाओगे, जैसे Environment में रखते जाओगे, वो वैसे ही ढलते जाते हैं। तो क्यों ना बचपन से ही उनका जो है चाइल्ड केयर करे, उनको एक अर्ली एजुकेशन दे, अर्ली चाइल्डहुड केयर करे, तो इस चीज़ पे फोकस करने की बात की गई है। तो यहाँ पे जो वो एज को कैटेगराइज, पहले क्या था कि सिक्स से फोर्टीन ईयर्स तक हम लोग कैटेगराइज कर रहे थे, लेकिन ये कैसे कैटेगराइज करें कि अर्ली चाइल्डहुड में ज़ीरो से थ्री ईयर्स करना है, फिर थ्री ईयर्स से एट ईयर्स करना है। अब इसके आगे देख लेते हैं, फाउंडेशनल लिटरेसी एंड न्यूमरेसी के ऊपर बात करिए कि यहाँ पे मेनली हम लोग को फोकस करना है कि एक डेडिकेटेड मैथमेटिक्स होता है और रीडिंग आवर्स एवरी डे होनी चाहिए, वीकली इवेंट होना चाहिए, स्पेशल असेंबली होनी चाहिए। अब डेडिकेटेड मैथमेटिक्स होनी चाहिए। बहुत सारे बच्चे हैं ना जो स्कूल में ही मैथ्स की जो है एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन ये सारी चीज़ें सुन के ही भाग जाते हैं, उनको अच्छा लगता ही नहीं है। देखिए मैथ साइंस ये किसी को अच्छा लगने वाला सब्जेक्ट नहीं होता है, ये अच्छा तब लगेगा ना जब आप लोग उसको रियल लाइफ में इनकलकेट करोगे। What is science, science है क्या? आज के भी डेट में आप लोग साइंस एंड टेक्नोलॉजी पढ़ते हो लेकिन मन लगा के नहीं पढ़ते हो, बस एक मजबूरी है कि यार ये पेपर थ्री में तो इसको पढ़ लेते हैं। ऐसा नहीं है, साइंस आप लोग को सामने दिख रहा है, टेक्नोलॉजी आज के डेट में आप इस्तेमाल कर रहे हो और ये सोचो कि आगे आने वाले दिनों में और क्या इससे बेटर होगा, तो आप किस तरीके से अच्छी चीज़ों पर जा सकते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप फील कर रहे हो। मैथमेटिक्स क्या है?
मैथमेटिक्स कुछ नहीं, अगर आप लोग को जोड़ घटाओ और ये सभी चीज़ें मल्टीप्लिकेशन डिवीजन नहीं आएगी तो आप लोग लाइफ को हैंडल कैसे करोगे? हर जगह ये छोटी छोटी चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। कैलकुलेटिव माइंड होना आप लोग का बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहला बेसिक चीज़ है, बच्चों को ये बोर्ड मास रूल नहीं पढ़ाया जाता है। अब आप लोग में से किसने कितने लोग पढ़े हो, अब तो पढ़ लिए होगे क्योंकि सी सैट में तो पढ़ना ही पड़ता है। <laughs> तो ये बोर्ड मास रूल अब तक किसने नहीं पढ़ा और स्कूल में किसने नहीं पढ़ा और अभी पढ़ा है, जो वो लोग आप लोग अपनी जो होती है ना कि फीलिंग्स और एक्सपीरियंस उसको शेयर कर सकते हो मेरे साथ कमेंट बॉक्स में। तो मैथमेटिक्स से भागना नहीं है, मैथमेटिक्स से बच्चों को डराना नहीं है, मैथमेटिक्स एकदम सिंपल बनाना है। बहुत ज़्यादा लगता है कि रॉकेट साइंस है, कुछ रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत ही आसान सारी चीज़ें है। एक डेली जो है ना आवर्स की एवरी डे होनी चाहिए कि इतने घंटे आपको डेली पढ़नी है। जैसे अभी आप लोग भी एक घंटे लगा रहे होंगे कि आठ घंटे दस घंटे जो है डेली पढ़ ही लेना है। अब शायद आप लोग ढीले पड़ गए होंगे क्योंकि <laughs> UPSC की प्रीलिम्स जो है वो आपकी एक्सटेंड हो गई, बट ढीला नहीं पड़ना है, एकदम वैसे ही पढ़ते रहिए क्योंकि आप लोगों को एक अच्छा खासा अपॉर्चुनिटी मिला है, एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है तो उसका यूटिलाइज़ करना है ना कि बर्बाद कर देना। वैसे भी लॉकडाउन में करना ही क्या है, घर में बैठे बैठे अच्छा से टाइम यूटिलाइज़ कर लीजिए, है कि नहीं। वीकली इवेंट है, कुछ एक वीक में आप लोग भी काम कर लिया कीजिए। अब जैसे क्या होता है कि वीक में आप लोग भी कुछ एक्सपेरिमेंट कीजिए, जिस चीज़ में आप लोग को मन लगता है घर बैठे जो आप कर सकते हो वो एक्सपेरिमेंट कर सकते हो, तो ऐसा है कि कर लीजिए। या फिर जो आप लोग को मन लगता है कि वीक में आप लोग रिवीजन भी करते हो या फिर आप लोग दो दिन के बाद रिवीजन करने वाला, जैसा भी आप लोग का सीरीज़ है रिवीजन करने का, तो वीक में कुछ ऐसा कीजिए जिससे कि आप लोग का मूड फ्रेश हो जाए। पहले तो क्या था कि घूमने चले गए या फिर कुछ और टूर पे चले गए, लेकिन अब क्या है कि वो सब नहीं कर सकते, तो घर बैठे आप लोग मूवीज़ देख सकते हो, वेब सीरीज़ देख सकते हो, तो ये सारी चीज़ें कुछ कर सकते हो, ठीक है। अब रेमेडियल इंस्ट्रक्शन एड्स प्रोग्राम है, यहाँ पे क्या है कि कुछ इंस्ट्रक्शन भी देना है लोकल कम्युनिटी से कि वो यहाँ पे जो बच्चे हैं उनको हेल्प कर सके, कि वो यहाँ पे जो है जो बच्चे पीछे छूट गए हैं उनको भी यहाँ पे हेल्प करना है। काफ़ी बच्चे फेल भी हो जाते थे, हम लोग के भी जो फ्रेंड वगैरह थे वो फेल होके पीछे रह जाते थे, तो उनको जो है ना इस तरीके का नहीं दिखाना कि दया दृष्टि से नहीं देखना है, उनको जो है अच्छे तरीके से ग्रोन अप करना है कि वो और आगे अच्छे तरीके से अपना लाइफ लीड कर सके। नेशनल ट्यूटर प्रोग्राम होना चाहिए जहाँ पे बेस्ट परफॉर्मर जो हर एक स्कूल के हो उसको वर्क एज अ ट्यूटर जैसा वो उसको काम करना है। और कब जो जब स्कूल फॉर येलो स्टूडेंट, यानी कि जो यंगर आपके जनरली जो यंगर स्टूडेंट है ना उनके लिए एज अ ट्यूटर वर्क करना है। साथ ही यहाँ पे री इंटीग्रेट करना है ड्रॉप आउट, जितने भी ड्रॉप आउट बच्चे हैं, यानी कि आप लोग मेनली गर्ल्स को ही देखते होंगे कि गर्ल्स को फैसिलिटी नहीं मिलती है तो वो ड्रॉप आउट कर लेती है। स्कूल में आपका जो है एक अलग सा टॉयलेट नहीं है, उनको खेलने के लिए प्ले प्ले ग्राउंड नहीं है, या फिर अगर उनको सेफ्टी नहीं लगता है तो गर्ल्स जो है ड्रॉप आउट कर लेती है। बहुत सारे बॉयज़ भी ड्रॉप आउट करते हैं कि अगर उनके फैमिली उनको पढ़ा नहीं सकते तो बहुत सारे रीजंस हो जाते हैं पैसे की कमी के कारण। तो ये सारी चीज़ें जो ड्रॉप आउट होते हैं बच्चे जो स्कूल से नाम कटवा के घर बैठ जाते हैं तो उस पर नहीं करना है, उसको फिर से रिड्रेस करना है। ये जो गैप है ना इंफ्रास्ट्रक्चर की, कि ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी नहीं है, हॉस्टल नहीं है, सिक्योरिटी नहीं है, ये सारी चीज़ों के अगर कारण अगर बच्चे नहीं पढ़ पा रहे तो हमारे देश में इससे ज़्यादा भयावह चीज़ कुछ नहीं हो सकती है, तो ये नहीं होना चाहिए। सेकेंड चांस एजुकेशन प्रोग्राम होनी चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए, और वो भी आउट ऑफ स्कूल एडोलेसेंट। अगर जो बच्चे घर स्कूल तक नहीं पहुंच पा रहे हैं, उनकी अपनी खुद की मजबूरी है, तो उनको आउट ऑफ स्कूल जो एजुकेशन है वो उनको प्रोवाइड करना चाहिए। करिकुलम और जो पेडागॉगी है, यानी कि यहाँ पे five plus three plus three plus four का जो डिज़ाइन यहाँ पे रखा गया है उसको फॉलो करना है। अब ये क्या है, फाइव इयर्स आपका फाउंडेशनल स्टेज होना चाहिए, थ्री इयर्स आपका जो है प्री प्राइमरी स्कूल हो, जैसे होता है ना कि pre primary, primary, L K G, U K G, ना जाने क्या क्या होता है। और <laughs> मीन्स कहने का मतलब ये है कि मुझे समझ में नहीं आता कि बच्चों को ना प्राइमरी ही ठीक है यार, प्राइमरी के बाद सीधे वन पे डालो, क्यों इसकी L K G U K G करके जो है दो साल उसकी बर्बाद कर रहे हो। मेरी भी दो साल बर्बाद हुई है, मुझे वो सही नहीं लगता। बच्चों को घर में थोड़ा बहुत पढ़ाओ, ए बी सी डी ही तो पढ़ना रहता है, और उसके बाद प्राइमरी स्कूल में डालो जिससे कि वो बैठ सके। और आजकल का तो फैशन है कि किड्स स्कूल में भी बच्चों को डालते हैं, तो वो सब करने की ज़रूरत नहीं। बच्चों को घर पे ही बैठाना सीखो, घर पे बैठाना घर पे बैठा के उनको पढ़ाना सीखो। और साथ ही साथ जो है प्री प्राइमरी और प्राइमरी के बाद जो है ना सीधे फर्स्ट स्टैंडर्ड पे डालो। क्या ज़रूरत है यार कि तीन साल यहाँ पे पढ़ रहे हैं, फिर फर्स्ट सेकंड स्टैंडर्ड पे वही सेम चीज़ पढ़नी है। तो ये सारी चीज़ें जो है ना ईयर वेस्ट करती है बच्चों की। तो फाइव ईयर्स यहाँ पे फाउंडेशनल कोर्स कहा जा रहा है, तो इसमें क्या क्या है, तीन साल इनके प्री प्राइमरी स्कूल है और साथ ही ग्रेड वन ग्रेड टू इसको इंक्लूड किया गया है। फिर तीन साल क्या है, अगला तीन साल ये, तो तीन साल यहाँ पे प्रिपरेटरी स्टेज है, यानी कि तीन फोर थ्री फोर फाइव ये जो आपके स्टैंडर्ड में रहते हो फिफ्थ स्टैंडर्ड तक, तो यहाँ पे आपका प्रिपरेशन हो रहा है। उसके बाद अगला थ्री क्या है, तो three years of middle stage है, यानी कि सिक्स सेवन एट थोड़ी सी टफ होने लगती है स्टडीज़। और फोर्थ ईयर क्या है, तो यहाँ पे हाई स्टेज है, यानी कि आप लोग जो है नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व, कहते हैं ना कि अगर टेन में बोर्ड में आप लोग को अच्छा मार्क्स लाना है तो नाइन्थ आपका स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, नाइन्थ की बेसिक अगर नाइन्थ की अगर आपकी स्टडीज़ अच्छी है तो टेंथ में बोर्ड का एग्जाम आपका अच्छा हो जाएगा। ट्वेल्थ में सॉरी ट्वेल्थ में आपको बोर्ड की एग्ज़ाम अच्छी करनी है तो इलेवेंथ को आपको मजबूत करना होगा। तो ये ना नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व जो है ये चारों साल बहुत ही क्रिटिकल होते हैं और ये ऐसा साल होता है ना कि जो बच्चों का एज होता है उस एज में जो है ना बच्चे अपने माइंड को कंट्रोल नहीं कर पाते बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि एक एडोलेसेंट एज होता है, बच्चे जो है बड़े होते हैं, एडोलेसेंट एज बोल रही हूँ, एडोलेसेंट एज से आप लोग एडल्ट होते हो, तो उस समय जो है ना काफ़ी ज़्यादा हार्मोन लोचा होता है और उसमें जो है बच्चे संभाल नहीं पाते, तो बच्चे जो है ना काफ़ी ज़्यादा बर्बाद भी होते हैं इसी एज में। और जो संभल गया, जो अच्छे से टेंथ ट्वेल्थ पास कर गया, पढ़ाई में फोकस लगा लिया वो तो सही हो गया, जो नहीं लगा पाया वो बच्चे बिगड़ जाते हैं। तो स्पेशल फोकस यहाँ पर करना है हाई स्टेज पर। तो ये फॉर्मूला बड़ा अच्छा दिया गया है, तो इसको ध्यान रखना, आपसे पूछ लिया जाएगा कि ये किस चीज़ किस में रखा गया, तो ये हमारे एजुकेशन पॉलिसी में रखा गया फाइव प्लस थ्री प्लस फोर, ठीक है, ये याद रखना है। अब यहाँ पे क्या है कि करिकुलम जो लोड है उसको कम करना है, जैसे कि कुछ सब्जेक्ट का एसेंशियल कोर कंटेंट जो है उसको यहाँ पे थोड़ा कम करना है, हॉलिस्टिक बनाना है, एक्सपेरिमेंटल करना है, डिस्कशन बेस्ड होना चाहिए, एनालिसिस बेस्ड लर्निंग होनी चाहिए। बच्चों को इस तरीके से सिखाना चाहिए कि जो भी आप पढ़ रहे हो ना उसको एनालाइज करो। अगर आप लोग कुछ भी चीज़ें देख रहे हो, जैसे हम लोग आज के डेट में ज्योग्राफी में क्लाउड पढ़ते हैं तो इसको एनालाइज कीजिए ना, क्लाउड रट्टा मार मार के ना ख़त्म हो जाइएगा। यहाँ पे साइरस और जो आपका निम्बो साइरस, निम्बो क्यूमुलस ये सारी जो है अल्ट्रो स्टेटस जो भी आपका क्लाउड है ना, वो यहाँ पे रट्टा मारोगे, फिगर बना बना के आपकी लाइफ निकल जाएगी। एक बार क्या करना है, एक बार नहीं कई बार हो सकता है, जब भी आप बाहर जाओ ना, क्लाउड देखो, ऊपर स्काई देखो, और जिस समय उस तरीके का आपका क्लाउड का स्ट्रक्चर हो ना, तुरंत आप लोग सर्च करो, सर्च करके आप लोग फाइंड आउट कर सकते हो, या फिर पढ़े हो कभी डायग्राम बनाए हो तो उसको रिकॉल करो कि ये किस तरीके के क्लाउड है। जब थोड़े से आपके पूरे ठीक है सनी डे होते हैं तो उस समय आपको अलग क्लाउड देखने को मिलेगा। जब थोड़ा सा जो मौसम अच्छा होने लगता है, बारिश वाली मौसम होती है, तो उससे पहले बाहर जाके आप स्काई देखो, उस समय जो ब्राउन कलर की क्लाउड आती है वो कौन सी क्लाउड है। तो इसी तरीके से आप लोग क्लाउड का नाम पढ़ पाओगे, समझ पाओगे, याद कर पाओगे और ये कभी नहीं भूलने वाले, चाहे आपके बाल पक जाए, बाल से आप यानी कि सर से आपके बाल गिर भी जाए, टकले भी हो जाओ, तो भी आप नहीं भूल पाओगे। तो ये एक क्या होता है, एनालिसिस बेस्ड होता है, ये आपका खुद का ऑब्जर्वेशन बेस्ड स्टडी होता है। तो बच्चों को इस तरीके से सिखाना चाहिए कि बच्चे इस चीज़ को समझ पाए। अब यहाँ पे है हायर एजुकेशन पे आते हैं। हायर एजुकेशन पे बात किया जा रहा है इंस्टीट्यूशनल रीस्ट्रक्चरिंग का, यानी कि हम लोग को मल्टी डिसिप्लिनरी इंस्टीट्यूशन को डेवलप करना है। यहाँ पे अच्छा खासा प्रोग्राम होना चाहिए और डिसिप्लिन के साथ। साथ ही यहाँ पे न्यू इंस्टीट्यूशनल आर्किटेक्चर है जिसमें तीन तरीके की इंस्टीट्यूशन बताई जा रही है। टाइप वन क्या है कि रिसर्च यूनिवर्सिटी, रिसर्च होनी चाहिए, बिना रिसर्च के तो कोई भी पढ़ाई जो है ना आपकी सफल नहीं हो पाएगी। तो एक इक्वली रिसर्च और टीचिंग पे ध्यान देना है। सेकंड क्या है, टाइप टू टीचिंग यूनिवर्सिटी, यानी कि यहाँ पे हाई क्वालिटी टीचिंग होनी चाहिए, अच्छा खासा पढ़ाई होना चाहिए। थर्ड क्या है कि कॉलेज हो, फोकस होना चाहिए आपका एक्सक्लूसिवली, वो भी यहाँ पे हाई क्वालिटी टीचिंग के गोल पे। अब बहुत सारे बच्चे आप लोग में से जो है कॉलेज में हो और कॉलेज में हो और मुझसे इतना ज़्यादा पूछते हो कि मैम कॉलेज को कैसे संभाले, UPSC की स्टडी को कैसे संभाले। मेरा तो एक ही कहना है कि आप लोग अगर कॉलेज में हो ना तो कॉलेज लाइफ को एंजॉय करो। अगर आप लोग मेडिकल में हो या फिर आप लोग इंजीनियरिंग में हो तो पहले आप लोग वहाँ की पढ़ाई कर लो, उसके बाद आप लोग UPSC की पढ़ाई करना। तो अगर आप लोग को मन करता है कि नहीं मैं सृष्टि देशमुख जैसे बन जाऊँ या फिर मैं टीना दावी जैसी बन जाऊँ, तो ठीक है, अगर आप लोग को लग रहा है तो आप लोग कर सकते हो। लेकिन क्या है ना कि जिस फेज़ में आप लोग रहते हो ना उस फेज़ को आप लोग एंजॉय करो। कॉलेज में हो कॉलेज लाइफ को एंजॉय करो, उसके बाद तैयारी कर लेना, पूरा जी जान लगा के दो साल में UPSC निकाल लेना, किसने रोका है किसने टोका है, है कि नहीं, तो वो बात होनी चाहिए। तो ये तीन तरीके के यहाँ पे है कि एक रिसर्च होनी चाहिए, अच्छी टीचिंग होनी चाहिए और कॉलेज लाइफ होनी चाहिए। उसके बाद मोर लिबरल एजुकेशन है, यहाँ पे जो अंडर ग्रेजुएट जो आपकी करिकुलम है उसको और ज़्यादा रीडिज़ाइन करना है। कॉमन यहाँ पे आपकी करिकुलम होनी चाहिए सारे स्टूडेंट के लिए। जैसे कि आपके करिकुलम कहने का मतलब है कि जैसे आप लोग देखते हो ना स्पोर्ट्स वगैरह होता है, या फिर इंडोर गेम्स होती है, आउटडोर गेम्स होती है, या फिर और भी होती है जैसे कि आपका ड्राइंग एंड पेंटिंग होता है, गेम्स खेलना होता है, गेम्स खेलना तो मैं बता ही दी। उसके बाद और भी होता है चेस वगैरह, ये सारी चीज़ें तो गेम्स में ही <laughs> मेनली आती है क्योंकि मैं गेम्स में ही ज़्यादा एक्टिव हूँ तो मुझे यही याद आ रहा है। और भी होता है जैसे कि रंगोली बनाना, मेहंदी लगाना, ये सारी चीज़ें भी एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ में आते हैं। इवन होम साइंस भी, खाना बनाना, तो ये सारी चीज़ भी होती है। तो हालांकि यहाँ पे टेक्निकल कॉलेज में तो कोई नहीं खाना बनाना सिखाएगा आपको, लेकिन हाँ ये जो कोर करिकुलम एक्टिविटीज़ है इसमें भी सारे बच्चों को इंगेज करना चाहिए। तो यहाँ पे और साथ क्या है कि फोर इयर्स जो अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम है वो भी लिबरल आर्ट्स में है, तो इसमें मल्टीपल एग्जिट ऑप्शन भी होना चाहिए कि आपको अगर एक करिकुलम एक्टिविटीज़ अच्छी नहीं लग रही है तो आप लोग दूसरे में शिफ्ट हो जाओ। Five Indian Institute of Liberal Arts होनी चाहिए जिसको सेटअप किया जाएगा एक मॉडल मल्टी लिबरल आर्ट्स के साथ। साथ ही यहाँ पे ऑप्टिमल लर्निंग एनवायरनमेंट की बात की जा रही है। एक national higher education qualification framework होनी चाहिए जिसमें एक अच्छा खासा सीखने का, सिर्फ लर्निंग सीखने का आपको अपॉर्चुनिटी मिले। साथ ही मेनली जो फोकस किया जाएगा ये ऑक्यूपेशनल रेडीनेस में किया जाएगा कि बच्चे अच्छे से पढ़ सके और इंस्टीट्यूशनल प्रोसेस में वो इन्वॉल्व भी हो। रिसर्च पे अच्छा खासा ध्यान देना है, हमारी कंट्री रिसर्च पे अब जाके फोकस करिए तो एक नेशनल रिसर्च फाउंडेशन को स्टैब्लिश करना है जिसमें फंड हो, मेंटर हो, इंसेंटिव्स हो और बिल्ड कैपेसिटी हो क्वालिटी रिसर्च के लिए। साथ ही एजुकेशन गवर्नेंस एंड रेगुलेशन की बात करूं तो इन जनरल आप देखोगे तो राष्ट्रीय शिक्षा आयोग जो है उसको सेटअप किया गया और प्राइम मिनिस्टर इसको हेड करते हैं। साथ ही राज्य शिक्षा आयोग है जिसको चीफ मिनिस्टर हेड करते हैं कि जिससे यहाँ पे जो पढ़ाई है ना उनकी विजन और ज़्यादा रिवाइज हो सके, अच्छे तरीके से डेवलप हो, इम्प्लीमेंट हो और एवेलुएट हो सके। स्कूल की बात करें तो पब्लिक स्कूल कॉम्प्लेक्सेस को सेटअप किया गया है। यहाँ पे पब्लिक स्कूल्स जो है उसकी क्लस्टर होती है। यहाँ पे स्टेट जो है वो अलग से रेगुलेटरी फंक्शंस को सेपरेट करते हैं। Independent state school regulatory authority बनाया जाता है हर एक स्टेट में। साथ ही यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन काउंसिल होती है जो कि स्कूल सिस्टम को हर एक डिस्ट्रिक्ट में देखा जा सके। अगर हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन की बात करें तो हर एक हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन जो है पब्लिक हो या प्राइवेट हो, इसको यहाँ पे इंडिपेंडेंट बोर्ड ऑफ गवर्नर के द्वारा गवर्न किया जाता है जिसमें कि एपेक्स बॉडी होंगे इंस्टीट्यूशन के। साथ ही यहाँ पे आप लोग देखोगे कि नेशनल एक्रेडिटेशन और असेसमेंट काउंसिल भी होते हैं जिसको यहाँ पे आपका क्रिएट किया गया है, जिसको नाक भी कहते हैं। ओके, तो ये यहाँ पे ये असेसमेंट करने के लिए आते हैं कि कैसे इंस्टीट्यूशन कैसे वर्क कर रही है, नहीं कर रही है, अच्छे अच्छे तरीके से बच्चे पढ़ रहे हैं कि नहीं, बच्चों के पास कितना नॉलेज है कि नहीं। तो इस तरीके के यहाँ से डिपार्टमेंट से जो है लोग आते हैं और देखते भी हैं। साथ ही टीचर मैनेजमेंट भी होना चाहिए। काफ़ी ज़्यादा इस एक्ट के इसमें ड्राफ्ट जो पॉलिसी ड्राफ्ट की गई ना इसमें काफ़ी अच्छी अच्छी सी बात की गई है, तो इसको आप लोग देख लीजिए। थोड़ा टाइम लग रहा है लेकिन इसको समझने का कोशिश कीजिए। मे बी क्वेश्चन इससे पूछा जाए क्योंकि बहुत ज़्यादा ये आपके बर्निंग में भी थी, मीन्स बर्निंग टॉपिक भी है और इसमें आपका डिबेट डिस्कशन भी बहुत हुआ है। तो यहाँ पे टीचर मैनेजमेंट में बात करें तो मेरिट बेस्ड यहाँ पे स्कॉलरशिप देना है कि जितने जो टीचर अच्छा काम कर रहे हैं उनको उस तरीके का स्कॉलरशिप देना चाहिए जिससे कि आउटस्टैंडिंग स्टूडेंट्स जो है वो उनको इंक्रीज़ हो। सॉरी, यहाँ पे मेरिट बेस्ड जो स्कॉलरशिप है ये बच्चों के लिए है ना कि टीचर के लिए। तो बच्चे जो यहाँ पे अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं उनको अच्छा खासा स्कॉलरशिप प्रोवाइड करें और जिससे कि वो यहाँ पे टीचिंग प्रोफेशन में जा सके। तो आज के डेट में क्या है कि टीचर टीचर की जो प्रोफेशन है ना उसको बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट नहीं किया जाता है। ऐसा माना जाता है कि अच्छा ठीक है आप टीचर बनना चाहते हो यानी कि आपके पास और कोई टैलेंट नहीं है, अब आप टीचर ही बन लो। ये मेरी नहीं, ठीक है, ये मेरी नहीं, ये जनरल परसेप्शन बता रही हूँ क्योंकि टीचर मुझे बहुत अच्छा लगता है तभी मैं पढ़ा रही हूँ। क्योंकि ये एक ऐसा लगता है ना कि आप लोग जो है कुछ पे बैक कर सकते हो सोसाइटी को बिना कुछ किए। अगर आपके पास थोड़ा सा भी नॉलेज है तो आप उसको शेयर करो। बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होते हैं जो मुझे मैसेज करते हैं कि मैम आप शेयर करने के लिए कहते हो अपना वीडियो, इतने अच्छे कंटेंट को मैं क्यों शेयर करूँ, कॉम्पिटिशन मार्केट में बढ़ जाएगा।
तो मैं ही एक अच्छा पढ़ा रही हूँ क्या? बहुत सारे लोग ऐसे पढ़ा रहे हैं, बहुत सारे यूट्यूब चैनल आपको देखने को मिलेंगे जहाँ पे बहुत अच्छे कंटेंट दिए जा रहे हैं, एकदम एग्जाम के टू दी पॉइंट आपको कंटेंट दिए जा रहे हैं। तो उसमें जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनसे आपका कंपटीशन नहीं है क्या? बहुत सारे बच्चे दिल्ली जाके एक अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूशन में पढ़ रहे हैं तो उनसे कंपटीशन नहीं है क्या? अब ऐसा सोच ले कि चलोगे तो कैसे होगा संसार में, तो फिर हो गया भला हो, ठीक है। तो इस तरीके का नहीं होता है। <laughs> तो अच्छा भी लगता है काफ़ी, एक यूनिक यूनिक सी आप लोग की कमेंट देखने को मिलती है। तो ऐसा मत कीजिए, आपको मेरी वीडियो शेयर नहीं करनी है तो मत कीजिए, लेकिन ऐसी सोच मत रखिए बस कि मैं अपने दोस्तों के साथ अपना नॉलेज शेयर नहीं करूँगा, वो मेरे से आगे निकल जाएगा, ऐसा नहीं है। एक नॉलेज ही ऐसी चीज़ है ना कि जितना आप शेयर करोगे ना उतना ज़्यादा आपके पास बढ़ेगी। आप जब खुद पढ़ के डिस्कस करते हो ना तो उससे क्या होता है कि चीज़ें आपके माइंड में जो है फिक्स होने लगती है, चीज़ें आपकी जो है क्लियर, उस टॉपिक के बारे में क्लियरिटी और ज़्यादा बढ़ने लगती है। तो इस चीज़ के बारे में सोचो ना, हर चीज़ के बारे में आप लोग इतना कंजर्व थिंकिंग रखोगे तो कैसे होगा। कोई नहीं, चलिए ठीक है, थोड़ा सा समझ जाइएगा आप लोग भी। <laughs> तो यहाँ पे जो टीचर्स हैं ना उनको रिक्रूट किया जाएगा डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, और साथ ही साथ बहुत सारे स्टेट में ऐसा किया जाएगा, फिर उनको स्कूल कॉम्प्लेक्सेस में डिप्लॉय भी किया जाएगा। और सारे पारा टीचर की बात करूँ जो कि शिक्षाकर्मी सिस्टम है हमारे कंट्री में, तो उनको जो है ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक स्टॉप किया जाएगा। टीचर्स जो है उनको यहाँ पे अलाउ नहीं किया जाएगा कि कोई भी नॉन टीचिंग एक्टिविटीज़ में वो पार्टिसिपेट करें, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि स्कूल के जो टीचर्स होते हैं ना वो side by side non teaching activities में भी इंक्लूड होते हैं, जैसे कि वो मिड डे मील भी बनाते हैं ड्यूरिंग स्कूल आवर्स में। तो ये सारी चीज़ें ना करें क्योंकि उनकी टीचिंग कैपेसिटी में अफेक्ट होता है। टीचर्स को यहाँ पे ज़रूरत है कि वो मिनिमम फिफ्टी आवर्स जो है वो कंप्लीट करें continuous professional developing development teaching का हर एक साल। फिफ्टी आवर्स तो उनकी होनी ही चाहिए, अगर वो पढ़ा रहे हैं तो फिफ्टी आवर्स होनी चाहिए एक साल में। एक similar continuous professional development programme जो है इसको इंट्रोड्यूस किया जाएगा हाई एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में। साथ ही परमानेंट एम्प्लॉयमेंट ट्रैक सिस्टम होगी जो कि इंट्रोड्यूस किया जाएगा फैकल्टीज़ के लिए, वो भी सारे यहाँ पे हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के लिए। और कब तक किया जाएगा तो ट्वेंटी थर्टी तक की जाएगी। सारे टीचर्स जो है उनको पॉसिबल कैरियर प्रोग्रेशन पाथ दिया जाएगा जिससे कि वो अच्छा खासा एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेटर भी बन सके, ठीक है। तो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेटर ही नहीं, एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेटर भी बनाने का अब यहाँ पे होप है। कहने का मतलब है कि आप लोग जब फॉरेन कंट्रीज़ जाओगे ना तो वहाँ पे जो है बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज़, जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटीज़ ये सब है, उनके टीचर्स को ना कोई डीएम से कम उनको फैसिलिटीज़ नहीं दी जाती है, कोई डीएम से कम उनका जो है वो रुतबा भी नहीं होता है। हमारे कंट्रीज़ में ऐसा है ना कि टीचर्स को इतना वैल्यू नहीं दिया जाता है, लेकिन आप लोग बाहर जाओगे ना तो वहाँ पर जो है टीचर्स को बहुत बड़ा वैल्यू दिया जाता है। हमारे बहुत सारे कंट्रीज़ के इकॉनमिस्ट ऐसे हैं, इवन रघुरा रघुराम राव रघुराम जी जो कि आपके आरबीआई के फॉर्मर गवर्नर रह चुके हैं, वो भी आज के डेट में जो है बाहर के यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाते हैं क्योंकि उनको उतना ज़्यादा पेमेंट मिल जाता है, तो उनको उस तरीके का जो है आपको रुतबा भी मिलता है, पावर भी मिलती है, पेमेंट भी मिलता है। तो क्यों ना हमारे कंट्री के सारे लोग बाहर जाके पढ़ाएँ, क्यों ना उस तरीके का जो है वो एक होता है ना कि एकदम ऐश वाली लाइफ जिए। तो ये सारी चीज़ें हैं हमारे कंट्री में। अगर ये अच्छा खासा एक एजुकेशन के लिए और टीचर्स के लिए अगर अच्छा खासा सिस्टम हो जाए ना तो फिर क्या ही कहना।
अब एजुकेशन में टेक्नोलॉजी की बात करते हैं। बिना टेक्नोलॉजी तो एजुकेशन बेकार ही है, क्योंकि आप लोग अगर मेरी वीडियो सुन रहे हो तो टेक्नोलॉजी के हेल्प से ही सुन पा रहे हो। तो यहाँ पे नेशनल मिशन ऑन एजुकेशन है, जो कि इन्फॉर्मेशन और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के थ्रू है, जहाँ पे एक वर्चुअल लेबोरेटरी को सेटअप किया जाएगा और एक रिमोट एक्सेस दी जाएगी लेबोरेटरीज़ के, वो भी बहुत सारे डिसिप्लिन में, बहुत सारे कैटेगरीज में दी जाएगी। इंटीग्रेटेड एजुकेशन टेक्नोलॉजीज़ को यहाँ पे स्कूल करिकुलम में इंक्लूड किया जाएगा, जिसमें कि कॉम्पिटिशनल थिंकिंग होगी, थॉट प्रोसेस होगा, जिसमें कि हम लोग कुछ प्रॉब्लम को यहाँ पे फॉर्मुलेट कर पाएंगे और सॉल्यूशंस भी ला पाएंगे कंप्यूटर को इस्तेमाल करके। एक national repository of educational datas होगी, जिसको यहाँ पे सेटअप किया जाएगा और सारे रिकॉर्ड जो भी इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड रिलेटेड है उसको यहाँ पे ऑनलाइन ही मेंटेन किया जाएगा, चाहे ये इंस्टीट्यूशन की हो, टीचर की हो, स्टूडेंट की हो, तो डिजिटल फॉर्म में उस सारे डेटाज को इंक्लूड किया जाएगा, तो काफ़ी ईजी हो जाएगी सारी चीज़ें, है कि नहीं। तो ये तो थी इस ड्राफ्ट पॉलिसी के बारे में, काफ़ी ज़्यादा चीज़ इंक्लूड किया गया है, काफ़ी वाइडर रेंज में इंक्लूड की गई है चीज़ें, तो आप लोग भी समझ सकते हो। इतना डिटेल में समझाने का मेरा एक ही फ़ायदा होता है कि आप लोग खाली प्रीलिम्स ओरिएंटेड होकर मत पढ़ो, मेंस ओरिएंटेड होकर और अपने आप को जो है ना ग्रोन अप करो, अपने थिंकिंग को ग्रोन अप कीजिएगा तो बहुत ही ज़्यादा आपको हेल्प मिलेगी, इंटरव्यू में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो एज ए पर्सन भी आप लोग को एक अच्छा थिंकिंग रखनी चाहिए, पॉजिटिव थिंकिंग रखना चाहिए, तभी आप लोग अच्छे तरीके से जो है लाइफ को लीड कर पाओगे, अपनी भी और दूसरों की भी। अब आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल है जो कि एक इंडेक्स है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है एजुकेशन में, तो ये है सेकी इंडेक्स। तो ये है स्कूल एजुकेशन क्वालिटी इंडेक्स, यानी कि स्कूल की एजुकेशन की क्वालिटी को ये यहाँ पे एक्सेस करती है। अब ये सेकेंड एडिशन है, सेकेंड एडिशन है और ये जो रिलीज़ की जाती है नीति आयोग के द्वारा, तो जो भी इंडेक्स आपके नीति आयोग के द्वारा रिलीज़ की जाती है वो अपने आप में ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। रेलिवेंट अगर कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन देखें तो जो स्कूल एजुकेशन का जो सब्जेक्ट है वो हमारे कंकरेंट लिस्ट में आती है। अब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में सेवन्थ शेड्यूल जो है इसमें तीन लिस्ट है, यहाँ पे सेंट्रल लिस्ट और स्टेट लिस्ट, कंकरेंट लिस्ट। तो ये जो कुछ ऐसे हैं कि जो भी यहाँ पे सब्जेक्ट आपका सेंटर में है वो पार्लियामेंट कानून बनाती है, स्टेट में जो भी आपका सब्जेक्ट है वो स्टेट लेजिस्लेचर कानून बनाते हैं, लेकिन कंकरेंट लिस्ट में जो भी सब्जेक्ट है वो यहाँ पे पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर दोनों बनाते हैं। तो एजुकेशन ऐसा है जो कि हमारे जो है सेंट्रल लेवल पे और स्टेट लेवल पे दोनों यहाँ पे कानून बनाते हैं। तो यहाँ पे जो स्कूल एजुकेशन है ये कंकरेंट लिस्ट में आती है, साथ ही इसको ट्रांसफर किया गया था, पहले ये स्टेट लिस्ट में थी, लेकिन forty second constitutional amendment act nineteen seventy two के तहत इसको कंकरेंट लिस्ट में आपका ट्रांसफ़र कर दिया गया था। तो forty second constitutional amendment act को हम लोग जो है मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं। अब आते हैं सेकी के बारे में देखते हैं। ये जो है आपकी नीति आयोग के द्वारा डेवलप किया गया है और यहाँ पे एजुकेशन की बात हो रही है तो ह्यूमन ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट कैसे पीछे रह जाए। स्टेट और यूनियन टेरिटरीज है, वर्ल्ड बैंक भी है और कुछ सेक्टर एक्सपर्ट भी है, जहाँ पे वर्ल्ड बैंक भी आ जाती है तो वो और ज़्यादा डबल स्टार मार्क कर लीजिए उसको। उसके बाद अगर इस इंडेक्स में देखें तो यहाँ पे देखा जाता है कि कितना ज़्यादा नॉलेज को शेयर किया जा रहा है, बेस्ट प्रैक्टिसेस क्या है स्टेट और यूटीज़ में, और कितना ज़्यादा जो कॉम्पिटिटिवनेस और कोऑपरेटिव जो फेडरलिज्म है इसकी स्पिरिट को कितना ज़्यादा बढ़ाया जा रहा है, यानी कि मिलजुल कर सब कैसे काम कर रहे हैं और मार्केट में किस तरीके का कंपटीशन है एजुकेशन को लेकर, इस पर कैसा काम हो रहा है, ये सारी चीज़ें देखी जाती है। इंडिकेटर की बात करें तो यहाँ पे थर्टी इंडिकेटर है, इसको दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। सबसे पहला है आउटकम्स, कि पढ़ रहे हो तो पढ़ने का आउटकम्स हो, आज के डेट में आप लोग तैयारी कर रहे हो तो जब तक आपकी रिजल्ट नहीं आएगी तब तक नहीं मानेंगे कि आउटकम्स आया है। साथ ही गवर्नेंस प्रोसेस जो कि आउटकम्स को हेल्प करें। तो आउटकम्स में क्या है कि लर्निंग है, एक्सेस है, जैसे कि नेट इनरोलमेंट रेशियो कितना है, इंफ्रास्ट्रक्चर है कैसी है, फैसिलिटी कैसी है, क्वालिटी आउटकम्स आ रहा है कि नहीं आ रहा है। गवर्नेंस प्रोसेस अगर देखें तो यहाँ पे जो है आउटकम्स कैसे, तो बच्चे और टीचर्स अटेंडेंस है। आउटकम्स में यहाँ पे क्या देखा जा रहा है कि बच्चे आ रहे हैं कि नहीं स्कूल में, उनके उनकी अटेंडेंस पूरी है कि नहीं है, तो ये देखा जा रहा है। क्वालिटी ऑफ टीचर यानी कि टीचर कैसे, कितना क्वालिटी है, कितना क्वालिफाइड है, ट्रेनिंग टीचर्स को किस तरीके से दिया जा रहा है। गवर्नेंस, अकाउंटेबिलिटी और ट्रांसपेरेंसी, यानी कि स्कूल में अगर पढ़ाई हो रही है तो बहुत ही ट्रांसपेरेंसी के साथ होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि वहाँ भी करप्शन चल रहा है, टीचर आए हुए स्कूल लेकिन वो क्लास अटेंड नहीं कर रहे, बच्चों को पढ़ा नहीं रहे, क्लास में भी आके वो क्या करे, फांकी मार के जा रहे कि चलो ठीक है आज आप लोग का लाफिंग डे है, आप लोग हंसते रहो, चलिए आज आप लोग को कुछ गाना वाना सुनाते हैं, कुछ गाना वाना आप लोग मुझे सुनाइए। तो इस तरीके का भी होता था ना, छुट्टी वाला क्लास है, आज थक गए हैं, आज पढ़ाने का मूड नहीं है, तो इस तरीके का चीज़ नहीं होना चाहिए। साथ ही अकाउंटेबिलिटी भी होनी चाहिए। अकाउंटेबिलिटी मतलब कि अगर जो टीचर स्कूल नहीं आ रहे तो पता होना चाहिए कि क्यों नहीं आ रहे हैं और वही इस चीज़ के रिस्पॉन्सिबल होनी चाहिए। स्टेट और यूटीज़ में भी देखें तो इसको कैटेगराइज किया गया है थ्री ग्रुप्स में, लार्ज स्टेट, स्मॉल स्टेट और यूटीज़, जो कि यहाँ पे लाइक लाइक कंपैरिजन देखने को मिलेगा एक जैसा। रैंकिंग भी यहाँ पे दो टाइप का रैंकिंग दिया गया है कि ओवरऑल परफॉर्मेंस रैंकिंग कैसी है और इंक्रीमेंटल परफॉर्मेंस कितनी है, यानी कि यहाँ पे इंक्रीमेंट यानी कि पहले की जो फर्स्ट वाली जो आपकी इंडेक्स थी उसके कंपैरिजन में देखा जाएगा कि कौन सी स्टेट यहाँ पे अच्छा परफॉर्म की है और ओवरऑल भी देखा जाएगा कि इस बार पूरी तरीके से जो है कौन सी स्टेट है जो कि अच्छा परफॉर्म की है। तो अगर हम लोग लार्जर स्टेट में देखें तो जो ओवरऑल परफॉर्मेंस स्कोर है वो यहाँ पे 76.6 परसेंट है, जो कि केरल की है, ऑब्वियस है क्योंकि केरल की एजुकेशन सिस्टम बहुत ही अच्छी है, यहाँ पे लिटरेसी रेट भी आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो साउथ में सबसे अच्छी केरल है। उसके बाद यूपी में आप देखोगे 36.4 परसेंट है। हरियाणा, उड़ीसा, आसाम है जो कि बिग स्टेट है और इसमें इंप्रूव किया गया है। वहीं अगर कर्नाटक और उत्तराखंड की बात करें तो इसमें बिगेस्ट ड्रॉप देखने को मिला, यानी कि प्रीवियस ईयर के कंपैरिजन में जो है ये बड़े सिटीज़ है लेकिन यहाँ पे अच्छा खासा जो है एजुकेशन को लेकर काम नहीं किया जा रहा है। स्मॉलर स्टेट में देखें तो मेघालय, नागालैंड, गोवा है जो कि काफ़ी अच्छा इंप्रूव करी है। वहीं अगर अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम की बात करूँ तो यहाँ पे ड्रॉप हुआ है। तो ये नॉर्थ स्टेट है। नॉर्थ ईस्ट स्टेट की जो आपकी गोवा को छोड़ के ये सारे स्मॉल स्टेट में ही इंक्लूड होते हैं। उसके बाद अगर हम लोग यूनियन टेरिटरीज़ में देखें तो दिल्ली है, साथ ही चंडीगढ़ है, जो कि यहाँ पे अपनी ओवरऑल परफॉर्मेंस को बहुत अच्छे से यहाँ पे रिटेन की है। तो ये कुछ स्टेट का नाम है, हालांकि इतना ज़्यादा तो नहीं पूछा जाएगा लेकिन फिर भी ध्यान रखिएगा कि हर एक कैटेगरी में कौन-कौन सी स्टेट है जो कि अच्छा परफॉर्म की है। आइए एक बार बता देती हूँ, लार्जर स्टेट में अच्छा परफॉर्म आपकी केरल है और स्मॉलर स्टेट में अच्छा परफॉर्म आपकी मेघालय, नागालैंड, गोवा है। यूनियन टेरिटरीज़ में दिल्ली है, साथ ही चंडीगढ़ है। तो इतना एक दो नाम भी याद रखिएगा तो काम बन जाएगा। अब यहाँ पे देखिए परसेंटेज ज़्यादा परसेंटेज किसका है, तो 34% अगर हम लोग देखें तो ये आपका चला जाता है किसमें, लर्निंग आउटकम्स में। 26% अगर हम लोग देखें तो ये है governance process aiding outcome, 3% आपका इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह में, 9% आपकी किसमें है तो ये एक्सेस आउटकम में है, और यहाँ पे 28% इक्विटी आउटकम्स में है। तो ये है। अब नीति आयोग की जो एजुकेशन क्वालिटी इंडेक्स है इसकी कैटेगरी देख लेते हैं। यहाँ पे आपका अच्छे से बताया गया है, यही याद कर लीजिएगा। लार्ज स्टेट में टॉप थ्री कौन है, यहाँ पे केरल, तमिलनाडु, हरियाणा। बॉटम थ्री कौन है तो तेलंगाना, बिहार, झारखंड, यूपी। स्मॉल स्टेट में टॉप में कौन है तो त्रिपुरा, गोवा, मणिपुर, और बॉटम में कौन है तो मेघालय, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश। उसके बाद यूनियन टेरिटरीज़ की बात करूँ तो ये है चंडीगढ़, दिल्ली, पुदुचेरी और यहाँ पे है दादर एंड नागर हवेली, अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप। तो इतना ध्यान रखिएगा। अब आइए इसके साथ ही एक और देख लेते हैं जो कि अगेन वेरी इंटरेस्टिंग है, ये है पीसा टेस्ट। तो पीसा टेस्ट क्या थी और न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि इंडिया जो है अब यहाँ पे डिसाइड करी है कि वो पार्टिसिपेट करेगी जो नेक्स्ट पीसा टेस्ट होने वाली है ना 2021 में ये होगी अगले साल, तो इसमें ये अब हम लोग इंडिया जो है इसमें हम लोग पार्टिसिपेट करेंगे। तो ये पीसा है क्या? पीसा क्या होती है ना कि the programme for international student assessment, international level पे जो है स्टूडेंट को असेस किया जाता है और स्टूडेंट के असेसमेंट से जो ये पता चलता है कि उस कंट्री की एजुकेशन सिस्टम कैसी है, ठीक है। यानी कि इस एक बहुत बड़ा ये आपका एक यहाँ पर टेस्ट होता है जिसमें हर एक कंट्री के बच्चों का टेस्ट लिया जाता है और बच्चों के परफॉर्मेंस में ये देख लिया जाता है कि उस कंट्री की एजुकेशन कैसी है। अब पीसा टेस्ट के बारे में डिटेल में देखते हैं। पीसा जो है OECD की organisation for economic cooperation and development programme इसकी है और ये इंटरनेशनल स्टूडेंट असेसमेंट है। इसका एम बस यही है ना कि कॉम्प्रिहेंसिव एनालिसिस देना है कि किस तरीके से एजुकेशन सिस्टम जो है वो कंट्री में काम कर रहा है, यानी कि बच्चों को वो अपने कैसे प्रिपेयर कर रही है हाई एजुकेशन के लिए और उसके साथ साथ उसके एम्प्लॉयमेंट के लिए बच्चों को कैसे प्रिपेयर कर रही है। यहाँ पे बच्चों को एक्सेस किया जाता है और बच्चे जो एज के होते हैं ये फिफ्टीन ईयर्स तक के एज के होते हैं, थ्री मंथ्स और फिर यहाँ पे सिक्सटीन ईयर्स टू मंथ्स के लिए, यानी कि पंद्रह साल तीन महीने के बच्चे और सोलह साल दो महीने के बच्चे जो है इनको यहाँ पे इनके बीच के बच्चों को यहाँ पे एक्सेस किया जाता है, जो कि यहाँ पे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में आप देखोगे तो या तो ग्रेड सेवन में है यानी कि सेवन स्टैंडर्ड में है या फिर इससे हायर हायर क्लास में होते हैं, तो उनको यहाँ पे मेनली देखा जाता है। यहाँ पे क्या है कि बच्चों के परफॉर्मेंस को मेज़र किया जाता है किसमें किसमें, तो मैथमेटिक्स में, कि मैथमेटिक्स में कैसे हैं, बच्चे पढ़ने में कैसे हैं, साइंस में कैसे हैं, इनोवेटिव सब्जेक्ट में कैसे हैं, यानी कि कोई भी प्रॉब्लम सॉल्विंग जो प्रॉब्लम होती है, प्रॉब्लम सॉल्विंग क्वेश्चंस होती है तो उसको कैसे सॉल्व करते हैं, मनी लिटरेसी उनको कितना है, पैसे के लिए उनको कितना ज़्यादा यहाँ पे लिटरेसी वगैरह है, कितना ज़्यादा उनको ये सारा चीज़ ज्ञानी है, तो ये सारी चीज़ें देखी जाती है। साथ ही कन्वेंशन टेस्ट और एग्जाम्स जो होता है ना उसके जैसा यहाँ पे बच्चों को नहीं मापा जाता है। ये हर एक तीन साल में होता है और नेक्स्ट ईयर जो है ये टेस्ट आपका जो है ट्वेंटी ट्वेंटी वन में होगा। फर्स्ट टाइम ये कब हुआ था तो टू थाउजेंड में हुई थी और हर एक तीन साल के बाद ये टेस्ट आपका कंडक्ट होता है। अब इंडिया की पार्टिसिपेशन देख लेते हैं। इंडिया ने पार्टिसिपेट करी थी पीसा टेस्ट को, वो भी कब, तो टू थाउजेंड नाइन में।
और जिसमें कि इंडिया की रैंक 72 थी और वो भी 73 कंट्रीज़ में। ओ एम जी, मतलब कि देख सकते हो आप लोग क्या स्थिति थी, मतलब हमारी कंट्री की तो धज्जियाँ उड़ गई होगी उस समय। तो ये हम लोग बस एक ही पीटा, पीसा टेस्ट में गए थे, उसके बाद से इंडिया ज्वाइन नहीं करी है। उसके बाद से जो है ना इंडिया इस तरीके के टेस्ट में जो है नहीं गई, क्योंकि ऑलरेडी बेइज्जती हो चुके हैं, एकदम से हम लोग नीचे गिर के आए हैं वापस, तो फिर से इंडिया को ऐसा हिम्मत ही नहीं हुआ होगा कि फिर से भेजे। लेकिन अब हम लोग थोड़ा हिम्मत हम लोग जुटा रहे हैं और नेक्स्ट ईयर ऐसा हम लोग टेस्ट में जो है पार्टिसिपेट करेंगे। Union home human resource ministry है जिन्होंने कंफर्म की है कि 2021 के पीसा टेस्ट में हम लोग पार्टिसिपेट करेंगे और स्टूडेंट जो होंगे वो गवर्नमेंट स्कूल के होंगे चंडीगढ़ के, साथ ही साथ नवोदय विद्यालय और केंद्रीय विद्यालय से होंगे जो कि यहाँ पे आपके जो है पार्टिसिपेट करेंगे पीसा टेस्ट में 2021 से। तो आप लोग भी बता सकते हो कि आप लोग कितने हैं जो कि नवोदय विद्यालय या फिर केंद्रीय विद्यालय से आते हैं। केंद्रीय विद्यालय ऑलमोस्ट जो है मैक्सिमम स्टेट में देखने को मिलता है। तो आप लोग कौन-कौन है जो कि गवर्नमेंट स्कूल से पढ़े हो और साथ ही साथ नवोदय और केंद्रीय विद्यालय के काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये आप लोग भी बता सकते हो। तो इस तरीके से आपको जो है पीसा टेस्ट के बारे में ध्यान रखना है, मे भी पूछ लिया जा सकता है। तो ये भी ध्यान रखना है कि पहली बार हम लोग जो है टू थाउजेंड नाइन में ही यहाँ पे गए थे और किस तरीके का हमारा रैंक था। अब इसको बार-बार मैं रिपीट नहीं करूँगी, आप लोग को भी बुरा लगेगा, मुझे तो लग ही रहा है बुरा, चलिए कोई बात नहीं। तो आज के लिए बस इतनी ही रखते हैं। नेक्स्ट हम लोग स्टार्ट करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट रिपोर्ट जो कि एसआर रिपोर्ट है। ये भी बहुत टाइम ले लेगी, इसमें मैं अच्छे से समझाना चाहती हूँ और काफ़ी अच्छे से ये समझाया भी जाता है और हर बार की रिपोर्ट बहुत ही इनकी इंटरेस्टिंग होती है और काफ़ी ज़्यादा ये एक होता है ना कि हमारी जो एजुकेशन की जो बेसिक चीज़ है, फंडामेंटल चीज़ है, वो ये सामने निकाल कर लाती है ये रिपोर्ट। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है। एक एनजीओ है जो कि इस तरीके का एकदम बेसिक माइन्यूट थिंग्स पे ये रिपोर्ट लेकर आती है और सच्चाई निकाल के बाहर लाती है हमारे इंडिया के एजुकेशन सिस्टम की। तो इसको आप लोग ध्यान से पढ़ेंगे, बहुत ही ज़्यादा है क्योंकि अभी एक घंटे हो चुके हैं। अभी मैं स्टार्ट करूँगी तो पंद्रह बीस मिनट फिर इसमें चला जाएगा और फिर आप लोग बोलोगे कि मैम इतनी लंबी लेसन क्यों लेते हो, है कि नहीं। तो कोई नहीं, मैं इतना लंबा लेसन नहीं लूँगी, एक घंटे का बहुत है, आप लोग आराम से देखो। अब तो टाइम भी है आप लोगों के पास, तो मॉर्निंग में भी आप लोग को एक लेसन मिल जाती है और इवनिंग में एक लेसन है, तो इंजॉय कीजिए। इससे पहले मैं ज्योग्राफी ऑप्शनल के लिए जो है वीडियो अपलोड कर दी हूँ, सर का है, आप लोग UPSC 360 जो चैनल है उसको भी फॉलो कर सकते हो for geography optional, exclusively for geography optional. बाकी आपको यहाँ पे भी मिल जाएगा या फिर और भी जो आप लोग चैनल ज्वाइन करते हो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप लोग को जो अच्छा लगता है। हर एक बच्चे की अपनी अलग, एक अलग चॉइस होती है, तो आप लोग को जो लोगों की पढ़ाई अच्छी लगती है, समझ में आती है, मेनली समझ में आना चाहिए, अच्छा लगना बुरा लगना वो बाहर बात की बात है, समझ में जो भी आता है उसको आप लोग फॉलो कीजिए और आराम से आप लोग अपनी पढ़ाई कीजिए, बस और कुछ नहीं। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, वाइंड अप करती हूँ यहीं पे। अगर आपको मेरी पढ़ाई अच्छी लगती है, समझ में आता है, हेल्पफुल है आप लोग के लिए, तो बस लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ या फिर सोशल नेटवर्किंग साइट्स में आप लोग फॉलो कर सकते हो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत बच्चे ऐसे बोलते हैं कि मैम आपकी कब वीडियो आके चली जाती पता नहीं चलता, तो उसके लिए भैया आपको सब्सक्राइब करना होगा, प्लेलिस्ट पे बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए या फिर आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, तो आप लोग की कोई भी जब भी मैं अपलोड करूँगी ना मेरी वीडियो आप लोग से मिस नहीं होगी, ठीक है। चलिए आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू.